हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के साथ आप लोगों की महा मैराथन क्लास स्टार्ट होने वाली है। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम आपके सिलेबस का चैप्टर नंबर 18, जिसका नाम प्रायिकता है, को कंप्लीट पढ़ाने वाले हैं। आज के इसी पर्टिकुलर एक ही लेक्चर में इस चैप्टर के अंतर्गत जितने भी कंसेप्ट हैं उन सारे कंसेप्ट को कवर करूंगा और उसके बाद मैं हर एक कंसेप्ट के बिहाफ पर आने वाली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आज के इसी लेक्चर में सॉल्व कराऊंगा। तो डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेक्चर थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन महा मैराथन का मतलब ही यही होता है। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, फटाफट से आज के इस लेक्चर को हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों ने कंप्लीट लेक्चर को देखा तो आज के इसी लेक्चर के साथ आपका ये चैप्टर तैयार हो जाएगा, दोबारा इसको पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी और आपके पास समय भी नहीं है। तो डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर को स्टार्ट करें इससे पहले आप सभी लोग अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर कर दीजिए, सभी को बता दीजिए कि आपके अपने DD Mathematical Solution पर महा मैराथन क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आइए डियर स्टूडेंट्स, फटाफट से इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, चैप्टर का नाम है प्रायिकता। प्रायिकता का मतलब क्या होता है, धीरे धीरे करके सारे टॉपिक को समझाता चलूंगा। कॉपी और पेन लेकर के बैठिएगा। अगर आपके पास समय है तब तो आप लेक्चर को कंटिन्यू करिए, अगर आपके पास समय नहीं है तो अभी से ही स्किप कर दीजिए, क्योंकि मैं महा मैराथन क्लास चल रहा हूं, फिर भी हर एक टॉपिक को बहुत ही बेहतर तरीके से आप लोगों को समझाऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं भागता जाऊंगा। आइए बात करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, प्रायिकता वर्ड है, ठीक है। प्रायिकता का मतलब क्या होता है? प्रायिकता जिसको इंग्लिश में डियर स्टूडेंट्स हम लोग Probability कहते हैं, Probability कहते हैं। इसको हिंदी में डियर स्टूडेंट्स हम लोग संभावना भी कह सकते हैं, संभावना, जिसको हम लोग पॉसिबिलिटी कह सकते हैं, पॉसिबिलिटी। देखो डियर स्टूडेंट्स, होता क्या है कि हमारी डेली लाइफ में ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस यूज होते हैं जिनमें अनसर्टेनिटी होती है, जिनमें अनिश्चितता होती है, जिनमें अनिश्चितता होती है। उसी को निश्चितता प्रदान करने के लिए, उसी को फिक्स वैल्यू, उसी फिक्स को उसी को फिक्स मैथमेटिकल वैल्यू प्रोवाइड कराने के लिए Probability अर्थात प्रायिकता का यूज किया जाता है। मैं आपको कुछ एग्जांपल बताता हूं। जैसे हम लोग कॉइन को टॉस करते हैं तो हमारे माइंड में अनसर्टेनिटी रहती है, अनिश्चितता रहती है कि अब की बार हेड आएगा या टेल आएगा। तो Probability में हम लोग ये पढ़ेंगे कि जब हम कॉइन को टॉस करेंगे तो हेड आने के कितने चांस होंगे और टेल आने के कितने चांस होंगे, उसको मैथमेटिकली हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। जैसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच का मैच हो रहा हो, मैच स्टार्ट होने वाला हो, तो हम लोग ऐसा बोलते हैं कि हो सकता है कि भारत टॉस जीत जाए, लेकिन हो सकता में सर्टेनिटी नहीं है कि कितना परसेंट चांस है कि इंडिया टॉस जीत जाएगा, ये नहीं हमारे पास सर्टेनिटी होती है। Probability मैथमेटिक्स ये कहती है, इसको सर्टेनिटी करके बताइए कि हाँ थर्टी परसेंट चांस है कि इंडिया टॉस जीत जाएगी, है ना, सेवेंटी परसेंट चांस है कि पाकिस्तान टॉस जीत जाएगा। इस तरीके से जैसे अभी देखो बरसात का मौसम आता है, हम लोग कहते हैं लगता है आज बारिश होगी। लगता है मीन्स बारिश होने की संभावना है, वहां पर निश्चितता नहीं है कि कितना परसेंट संभावना है कि बारिश हो जाएगी। तो मैथमेटिक्स में ये जो प्रोबेबिलिटी चैप्टर है इन्हीं सारे वर्ड्स को निश्चितता प्रदान करने का प्रयास करेगा। वो बताएगा कि कितना परसेंट चांस है कि बारिश हो सकती है, या कितना परसेंट चांस है कि इंडिया टॉस जीतेगा, या हम कॉइन को अगर टॉस करेंगे तो कितने परसेंट, कितनी प्रतिशत संभावना है, कितनी संभावना है, वो मैथमेटिकली बताएगा कि कॉइन को टॉस करने पर हेड आएगा या टेल आएगा। आपको छोटा सा एग्जाम्पल बताते हैं। आप सभी लोगों ने कभी ना कभी लूडो जरूर से जरूर खेला होगा। बोर मत होइएगा, ध्यान से हमारे साथ पूरा पर्टिकुलर लेक्चर में बने रहिएगा, तभी मजा आएगी, ठीक है। नहीं तो फिर ऐसे तो भाई दो चार मिनट देख करके मजा नहीं आएगी और मेरा भी मन नहीं लगेगा। एक एग्जाम्पल लेते हैं। आप सभी लोगों ने लूडो जरूर से जरूर खेला होगा। जब अपने दोस्त के साथ एकदम माहौल बना दीजिए, एकदम मस्त पानी सानी चाय वाय बना करके बैठिए, आराम से, मस्त हो है ना, आराम से मेरे साथ बैठिए, टेंशन मत लीजिए। तो जैसे आप लोगों ने लूडो जरूर से जरूर खेला होगा, जब आप लोग लूडो खेलते हैं, आपका आपका दोस्त खेल रहा है, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपकी जितनी भी गोटियां होती हैं वो सब की सब विजय के अंदर घुस गई होती हैं और आपको एक चाहिए होता है। आप बार-बार ट्राई करते हैं लेकिन वो एक आता ही नहीं है और आपके दोस्त की दो तीन गोटियां बची हुई होती हैं और वो आपसे पीछे रहता है, फिर भी वो आपसे जीत जाता है, आप हार जाते हैं। आपके साथ ऐसा कभी ना कभी जरूर से जरूर हुआ होगा। इसके पीछे का लॉजिक क्या है, इसको प्रोबेबिलिटी बताएगी कि आप बहुत जीत के करीब होते भी हार जाते हैं, वो जीत के काफी दूर था फिर भी वो जीत जाता है। आप कहते हो हमारी किस्मत खराब है। किस्मत खराब नहीं है, वहां पर प्रोबेबिलिटी की कंडीशन है, हम लोग डिस्कस करेंगे। तो क्लियर हुई बच्चों बातें कि प्रोबेबिलिटी क्या होती है। प्रोबेबिलिटी जो होती है डियर स्टूडेंट्स, वो अनिश्चितता को निश्चितता में कन्वर्ट करती है। जहां हम कहते हैं इस बात की संभावना है, इसके होने का चांस है, उसको वो कहती है कि नहीं ऐसा ना बोलिए, आप ऐसे बोलिए कि इतना परसेंट चांस है, इतना परसेंट संभावना है, इस तरीके। जैसे मैं आप लोगों से बोलूं कि कल मैं आपकी क्लास हो सकता है ना ले पाऊं, तो जब मैंने बोल दिया हो सकता है ना ले पाऊं, तो वहां पर आपके माइंड में ऐसा नहीं होगा कल क्लास लेंगे, ठीक है। आप जो है कह दूं कि कल आप लोगों की क्लास नहीं लेंगे तो आपके माइंड में डाउट आएगा कि पता नहीं सर क्लास लेंगे या नहीं लेंगे। लेकिन अगर मैं ये बोल दूं कि कल 90% चांस है कि मैं क्लास नहीं लूंगा, तो आप समझ जाओगे यार 10% में कोई संभावना नहीं है, 33% तो पास मार्क होता है, क्लास कल नहीं चलेगी। तो ये फायदा है सर्टेनिटी दिखाने में, निश्चितता दिखाने में। तो यही करती है प्रोबेबिलिटी। आइए आगे की तरफ हम लोग डिस्कस करते हैं, देखते हैं कि प्रोबेबिलिटी कैसे किसके बारे में अध्ययन करती है। आराम से समझते चलेगा, जबरदस्त तरीके से समझ में आएगा।
डियर स्टूडेंट्स, हम जो है प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले प्रोबेबिलिटी में छोटी छोटी डेफिनेशंस है, छोटी छोटी कंडीशंस है, उनको खूब ध्यान से समझना है, बारीकी से समझना है। और आपको बताया ना, उन सब चीज़ों की डेफिनेशन भी आपके एग्जाम में लिखने के लिए आती है। इस घटना के को एक्सप्लेन करो, एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करो, ऐसा आपके एग्जाम में आता है। तो अभी जो डेफिनेशंस मैं आप लोगों को बताऊंगा, समझाऊंगा, उसको भी आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा, क्योंकि वो भी आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी और वो डेफिनेशंस, वो कंडीशंस क्लियर होंगी तभी आप आगे के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। देखो डियर स्टूडेंट, आपको इसको पढ़ने से पहले सबसे पहले परीक्षण समझना होगा, जिसको हम लोग इंग्लिश में डियर स्टूडेंट्स एक्सपेरिमेंट कहते हैं। परीक्षण, परीक्षण क्या होता है, एक्सपेरिमेंट क्या होता है? जब हम कोई भी एक्टिविटी करते हैं रिजल्ट को फाइंड करने के लिए तो उसी को परीक्षण कहा जाता है। यही तो मतलब होता है, कुछ भी करते हैं, है ना, कुछ भी करते हैं वो परीक्षण होता है। लैब में जाकर के भी परीक्षण किया जाता है, किचन में भोजन भी बनाया जाता है, वो भी एक प्रकार का परीक्षण ही है, रिजल्ट आता है, कुछ तैयार हो जाती है। तो होता क्या है, इन केस ऑफ प्रोबेबिलिटी ये जो परीक्षण होते हैं, ये जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, इन एक्सपेरिमेंट्स को टू कैटेगरी में कैटेगराइज किया जाता है। एक होते हैं डियर स्टूडेंट्स सामान्य परीक्षण, खूब ध्यान से समझना, अगर आप लोगों ने इन बेसिक कंडीशंस को सीख लिया तो प्रोबेबिलिटी आपको सबसे ज्यादा आसान लगेगी। सामान्य परीक्षण जिसको हम लोग कह सकते हैं डियर स्टूडेंट्स जनरल या जनरल एक्सपेरिमेंट कह सकते हैं, या इसको हम लोग सिंपल एक्सपेरिमेंट भी बोल सकते हैं। दूसरा जो होता है डियर स्टूडेंट्स उसको बोलते हैं यादृच्छिक परीक्षण, यादृच्छिक परीक्षण, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट्स, रैंडम एक्सपेरिमेंट्स, ठीक, ध्यान देना। तो हमने कहा कि परीक्षण जो है उनको दो कैटेगरी में कैटेगराइज किया है। बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाऊंगा, बस बने रहिएगा लेक्चर में। लेक्चर को लाइक नहीं किया तो बहुत गलत कर रहे हो, लेक्चर को लाइक कर दो तब कंटिन्यू करो। परीक्षण मींस एक्सपेरिमेंट टू टाइप्स के होते हैं, सामान्य परीक्षण और यादृच्छिक परीक्षण। सामान्य परीक्षण क्या होता है? सामान्य परीक्षण एक ऐसा परीक्षण होता है जिसको बार बार किया जाए, हर बार रिजल्ट वही आए, उसको हम लोग सामान्य परीक्षण कहते हैं। जैसे आपको पता है स्मॉल जी की वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है, सबको पता है। तो आप उसको बार बार वही एक्सपेरिमेंट किया ना, सरल लोलक की सहायता से गुरुत्वीय त्वरण जी स्मॉल जी की वैल्यू आप लोग फाइंड करते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा। ऐसे तमाम प्रकार के एक्सपेरिमेंट होते हैं, कांच का अपवर्तनांक वगैरह ज्ञात करना। तो उसको आप बार बार उस एक्सपेरिमेंट को करेंगे और अगर सही एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपको हमेशा 9.8 ही वैल्यू उसकी जाकर के मिलेगी। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट्स, ऐसे रिजल्ट, मतलब ऐसे एक्सपेरिमेंट जिसका कोई एक ही पर्टिकुलर रिजल्ट होता है, हर बार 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 उस एक्सपेरिमेंट को किया जाएगा तो रिजल्ट वही आएगा, तो उसी को हम लोग बोलते हैं कौन सा परीक्षण, सामान्य परीक्षण। तो कहने का मतलब इसमें हम लोग क्या बोल सकते हैं, समान, समान परिणाम, ठीक है, समान परिणाम अर्थात सेम रिजल्ट हमेशा मिलता है हमको इसमें। जब सेम रिजल्ट हमें मिलेगा तो उस सिचुएशन में हम उसे सामान्य परीक्षण कहेंगे। यादृच्छा परीक्षण क्या होता है? यादृच्छा परीक्षण का मतलब होता है रैंडम एक्सपेरिमेंट, ऐसे एक्सपेरिमेंट्स जिनको बार-बार करने पर हर बार उनके रिजल्ट अलग आने के चांसेस, कोई जरूरी नहीं कि आए ही, उनके अलग रिजल्ट आने के चांसेस होते हैं, उन्हें हम लोग यादृच्छा परीक्षण या रैंडम एक्सपेरिमेंट के नाम से जानते हैं। जैसे टॉसिंग अ कॉइन, एक कॉइन को टॉस करोगे, अब की बार हेड आया है तो अगली बार टेल आने की संभावना है, ऐसा हो सकता है। या अब की बार टेल आया है तो अब की बार हेड, मतलब जब भी उसको हम टॉस करेंगे तो हर बार उसके अलग रिजल्ट आने का चांस रहेगा। तो ये कौन सा एक्सपेरिमेंट है? रैंडम एक्सपेरिमेंट है। एक डाइस अर्थात जो लूडो की गोटी होती है, पासा जिसको कहते हैं, उसको अगर हम फेंकते हैं तो हर बार उसका रिजल्ट असमान आ सकता है, अलग-अलग आ सकता है। एक बार आप पासा फेंकोगे हो सकता है एक आए, अगली बार पासा फेंकोगे, समझ रहे हो ना मेरी बात को, हो सकता है दो आए, अगली बार फेंकोगे हो सकता है तीन आए, मतलब अलग-अलग चांस हैं। तो हर बार जब उसको बार-बार वही एक्सपेरिमेंट किया जाएगा, हर बार जब उसके रिजल्ट आने की संभावना अलग रहेगी, अलग-अलग चांसेस रहेंगे, तो उस प्रकार के परीक्षण को यादृच्छा परीक्षण, इसका मतलब इसमें कह सकते हैं हम लोग असमान परिणाम, है ना, असमान परिणाम इसमें मिलते हैं, इसको बोल सकते हैं डिफरेंट, ठीक है, डिफरेंट रिजल्ट्स इस केस में हमें प्राप्त होते हैं। जब डिफरेंट रिजल्ट्स हमें प्राप्त होते हैं इस तरह के परीक्षण को यादृच्छा परीक्षण कहा जाता है। एग्जाम्पल इसमें कौन कौन सा हम दे सकते हैं? एग्जाम्पल हम दे सकते हैं सिक्का उछालना, ठीक, एक सिक्का उछालना आप कह सकते हैं, या दो सिक्का भी उछाल सकते हैं। और क्या कह सकते हैं, पासा फेंकना, ठीक है, पासा फेंकना। ये सब क्या है? ये सब यादृच्छा परीक्षण है, रैंडम एक्सपेरिमेंट है। आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि यादृच्छा परीक्षण किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। तो आप यादृच्छा परीक्षण की परिभाषा क्या लिखेंगे? ऐसा परीक्षण जिसके हर बार की परीक्षण में परिणाम अलग-अलग आते हैं या आने की संभावनाएं होती हैं, उसको हम लोग यादृच्छा परीक्षण या रैंडम एक्सपेरिमेंट के नाम से जानते हैं। जैसे एक सिक्के का उछालना, एक पासे को फेंकना, दो सिक्का उछालना, दो पासे को फेंकना, या पूरी तरीके से फेंटी हुई गड्डी में से एक ताश का पत्ता निकालना, हर बार अलग-अलग पत्ते वहां पर हमें प्राप्त हो सकते हैं। क्लियर हो गई बातें? तो ये आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ चुकी होंगी।
अब ध्यान दो dear students, in case of probability, in case of probability हम लोग यादृच्छिक परीक्षण, ध्यान से समझते चलना, हम लोग यहाँ पर यादृच्छिक परीक्षण, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स, रैंडम एक्सपेरिमेंट, ठीक है। यादृच्छिक परीक्षण जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। इसी के बारे में डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर हम लोग स्टडी करेंगे, ठीक है। यादृच्छिक परीक्षण के बारे में हम लोग यहाँ स्टडी करेंगे। क्यों सर ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जो हमारा सामान्य परीक्षण है, इस परीक्षण का तो हमेशा रिजल्ट एक ही आएगा। तो जब रिजल्ट एक ही आएगा तो वहां पर आने की ना आने की कोई संभावना ही नहीं है, तो उसमें हम लोग संभावना को कैसे ज्ञात करेंगे, उसको ज्ञात ही नहीं करेंगे। लेकिन जो हमारा यादृच्छिक परीक्षण है, जो रैंडम एक्सपेरिमेंट है, उसमें अलग अलग केस में अलग अलग रिजल्ट्स आ सकते हैं। तो अब की हमारा रिजल्ट कौन सा आ सकता है, उसी के लिए हम लोग इसकी प्रोबेबिलिटी को ज्ञात करते हैं। तो ये बात क्लियर होगी कि हम लोग प्रायिकता के अंतर्गत यादृच्छिक परीक्षण के बारे में ही स्टडी करते हैं, उसी के बारे में ही अध्ययन करते हैं। इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी। अब आइए हमारा नेक्स्ट टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स, प्रतिदर्श समष्टि। ध्यान देना, धीरे धीरे करके सारी चीजें समझाऊंगा। प्रतिदर्श समष्टि, ठीक है, जिसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग बोलते हैं सैंपल स्पेस, जिसको हम लोग बोलेंगे सैंपल स्पेस। ध्यान देना, इंपॉर्टेंट है। सैंपल स्पेस क्या होता है? जब हम कोई भी यादृच्छिक परीक्षण करते हैं, किसी भी यादृच्छिक परीक्षण के जो परिणाम होते हैं, उसके जो रिजल्ट्स होते हैं, उन रिजल्ट्स का कलेक्शन, उनका समुच्चय, उसकी प्रतिदर्श समष्टि कहलाती है। आप कह सकते हैं, ध्यान देना, किसी यादृच्छिक परीक्षण, किसी यादृच्छिक परीक्षण के परिणामों का समुच्चय, परिणामों का समुच्चय उस परीक्षण, उस परीक्षण की प्रतिदर्श समष्टि कहलाती है, जिसे यस से प्रदर्शित करते हैं। ये इसकी डेफिनेशन है, मैंने लिख दिया है। किसी यादृच्छिक परीक्षण के परिणामों का समुच्चय उस परीक्षण की प्रतिदर्श समष्टि कहलाती से एस से प्रदर्शित करते हैं। बोर मत होइएगा, अभी क्वेश्चन भी सॉल्व कराएंगे और सब समझ में आएगा, बेसिक क्लियर होगा तो एग्जाम में किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन घुमा फिरा करके आएगा, आप लोग सॉल्व कर लेंगे, हड़बड़ाइए मत। एग्जाम जब नज़दीक आता है तो सबसे बड़ी समस्या यही है कि बच्चे कितना जल्दी जल्दी पाएं, कितना जल्दी जल्दी हम कर लें, उसी के चक्कर में कुछ नहीं पढ़ पाते हैं। तो जो भी पढ़िए ढंग से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। अभी आपके पास 20 दिन का समय है लगभग, आप सारा काम कर लेंगे, टेंशन ना लीजिए, ठीक है।
किसी यादृच्छिक परीक्षण के परिणामों का समुच्चय उस परीक्षण की प्रतिदर्श समष्टि कहलाती है। जैसे अब एग्जाम्पल देखिए आप लोग, जैसे है एक सिक्के, एक सिक्का उछाला गया, एक सिक्का उछाला गया, ठीक है, एक सिक्का अगर उछाला गया और हमें क्या करना है, इसके लिए प्रतिदर्श समष्टि बनानी है, तो हम कैसे बनाएंगे? एक सिक्का उछालोगे क्या क्या आ सकता है, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। आप इसी का समुच्चय बना लीजिए और इसको यस लिख दीजिए, यही इसकी डियर स्टूडेंट्स प्रतिदर्श समष्टि बन जाएगी। बात समझ में आ रही है? ऐसे आप लोगों से कहा जाए कि दो सिक्के उछाले जा रहे हैं, कितने सिक्के करें, दो सिक्के उछाले जाएं और उनकी प्रतिदर्श समष्टि बनाइए, तो क्या क्या आ सकता है? हो सकता है दोनों सिक्कों पे क्या आ जाए, हेड आ जाए। हो सकता है पहले सिक्के पे हेड दूसरे पे टेल आए, पहले पे टेल दूसरे पर हेड आए, हो सकता है दोनों पे टेल आ जाए, तो ये इसकी क्या बन जाएगी, प्रतिदर्श समष्टि बन जाएगी। अगर कहा जाए कि एक पासा फेंका जाता है, ध्यान दो, कहा जाए डियर स्टूडेंट्स कि एक पासा फेंका जाता है, ध्यान दो, कहा जाए एक पासा फेंका जाता है, अगर एक पासा फेंका जाता है, ठीक है, तो इस केस में पासा जब फेंकेंगे तो क्या क्या आ सकता है, एक दो तीन चार पाँच या छः आ सकता है। तो जो कंडीशंस हैं एक दो तीन चार पाँच या छः, इसको एस से दिखा दो, यही इसकी क्या बन जाएगी, सैंपल स्पेस बन जाएगी, यही इसकी प्रतिदर्श समष्टि बन जाएगी। अगर मान लो कह दिया जाए दो पासा फेंका जाता है, ध्यान दो, दो पासे फेंके जाते हैं, ठीक है, फेंके जाते हैं। अगर दो पासा फेंकेंगे तो क्या होगा, हो सकता है पहले पे एक आए, दूसरे पर भी एक आए, इस पे एक, इस पे दो, ऐसे करते करते लास्ट में छः छः तक बनेगा। कुल छत्तीस कंडीशन जाकर के एक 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 दो एक तीन एक चार एक पाँच एक छः, फिर दो एक दो, ऐसे बनता चला जाएगा। कुल मिला के छत्तीस कंडीशन यहाँ पर बनती हैं। तो ये है डियर स्टूडेंट्स प्रतिदर्श समष्टि बनाने का तरीका। I hope आपको समझ में आया होगा कि प्रतिदर्श समष्टि क्या होता है और प्रतिदर्श समष्टि बनाया कैसे जाता है। यहाँ पर एक नोट पॉइंट याद रखिएगा, नोट पॉइंट याद रखिएगा, सिक्के के लिए ध्यान रखो, सिक्के के लिए फार्मूला यूज होता है टू की पावर एन। और डियर स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि पासा, ठीक है, पासे के लिए अगर हम बात करेंगे तो वो वहां पर सिक्स की पावर एन यूज होता है। ये क्या है सर, जैसे अगर हम एक सिक्का उछालेंगे तो टू की पावर वन मतलब वहां दो कंडीशन आएंगी, हेड और टेल। अगर हम दो सिक्का उछालेंगे तो दो की घात दो मतलब चार कंडीशन आएगी, हमने यहाँ पर बना के दिखाया है। ऐसे ही अगर थ्री कॉइन्स तीन सिक्के उछाले जाएंगे दो की घात तीन अर्थात आठ कंडीशन बनेगी, एंड सो ऑन। ऐसे ही अगर हम पासा फेंकते हैं तो एक पासा फेंकने पर छः की घात एक माने सिक्स कंडीशंस होंगी। दो पासा फेंकेंगे तो छः की घात दो मतलब छत्तीस कंडीशन होंगी। अगर तीन पासा हम फेंकेंगे छः की घात तीन मतलब दो सौ सोलह कंडीशन वहां पर जाकर के बनती है।
तो इसका यूज हम लोग करते हैं, इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो अभी तक मैंने आपको समझाया कि प्रायिकता का मतलब क्या है, प्रायिकता में हम लोग पढ़ते क्या हैं, परीक्षण क्या होता है, इसमें से हम लोगों ने सीखा यादृच्छा परीक्षण किसे कहते हैं। उसके बाद फिर हम लोगों ने देखा प्रदर समष्टि क्या होता है, प्रदर समष्टि कैसे बनाया जाता है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट्स, और आपको धीरे धीरे करके सारे टॉपिक को समझाते चलते हैं बिल्कुल बेहतरीन तरीके से, ठीक है। ध्यान से समझते चलना, खूब अच्छे से नोट करते चलना सारे टॉपिक्स को, आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। अभी जो नए लोग आकर के लेक्चर को देख रहे हैं, ये लोग अभी लेक्चर को लाइक नहीं किए हैं डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर को लाइक करते चलो, शेयर करते चलो खूब अच्छे से, ठीक है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इस चीज़ का लाभ मिल सके। अब आप ध्यान दीजिए, सबसे पहले अब मैं यहाँ पर डिस्कस करता हूँ प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं। ध्यान दीजिएगा सभी लोग, प्रायिकता जिसको हम लोग बोलते हैं Probability, Probability, ध्यान दीजिए थोड़ा सा, Probability मतलब प्रायिकता। एक पुराना फार्मूला जो आप क्लास टेंथ वगैरह में पढ़े हैं वो होता है, उसको हम बोलते हैं अनुकूल परिस्थितियां। ध्यान दो, क्या बोलते हैं सर? अनुकूल परिस्थितियां, अनुकूल परिस्थितियां, और अपान में हो जाता है हमारा कुल परिस्थितियां, अनुकूल परिस्थितियां अपान में कुल परिस्थितियां। इसको बोलते हैं number of favourable outcomes upon total number of outcomes. ये Probability निकालने का सबसे पहला फार्मूला आप लोगों ने नाइन्थ या टेंथ में पढ़ा रहा होगा। वैसे अब Probability नाइन्थ में भी पढ़ाई जाती है, जो लोग एनसीईआरटी की बुक से पढ़े होंगे उनको Probability नाइन्थ में भी सिखाई गई होगी, ठीक है। ये फार्मूला पढ़ते थे। इस फार्मूले से हम Probability कैसे निकालते थे? जैसे मान लीजिए कि हमें कह रहा है कि भैया एक कॉइन को टॉस किया गया, अब इस कॉइन को टॉस करने पर हेड आने की Probability बताइए। तो हम ये सोचते हैं कि कॉइन को टॉस करने पर कुल कितनी परिस्थितियां आती हैं, टोटल कंडीशंस कितनी है और हम चाहते कितना है, हमारे फेवर में कितनी है। जब हम कॉइन को टॉस करेंगे डियर स्टूडेंट्स तो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। इसका मतलब दो कंडीशन टोटल हैं। हम चाहते हेड है तो हमारे फेवर में कितना है वन, इसलिए उसकी Probability वन बाई टू अर्थात फिफ्टी परसेंट हो जाती है। तो कॉइन को टॉस करने पर कॉइन पे हेड आने की संभावना, उसकी Probability कितनी होगी वन अपान टू, जिसको हम फिफ्टी परसेंट भी बोल सकते हैं, अर्थात आधा हम लोग कह सकते हैं। कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि जब दो टीम के बीच में मैच होता है, क्रिकेट होता है, तो वहां पर कॉइन ही क्यों टॉस किया जाता है? तो उसमें होता क्या है डियर स्टूडेंट्स कि जब हम कॉइन को टॉस करते हैं तो 50% चांस होता है कि हेड आएगा, 50% चांस होता है कि टेल आएगा। तो किसी भी टीम के साथ बेईमानी होने का कोई चांस नहीं होता है, इसलिए कॉइन टॉस किया जाता है, ठीक है। ये पुराना फार्मूला था, दिमाग में रखिएगा। अब आइए आगे बात करते हैं। अब थोड़ा समझते हैं घटना क्या होती है। घटना जिसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग इवेंट कहते हैं, इवेंट।
ध्यान देना, इवेंट क्या, अब यहीं से ध्यान समझो, घटना और प्रदर समष्टि दो चीजें अगर आपको समझ में आ गई देन आगे की प्रोसेस बहुत ही बेहतरीन तरीके से चलेगी, सारे टॉपिक आपके लिए आसान हो जाएंगे, कुछ थ्योरम्स होंगे, कुछ कंसेप्ट होंगे, सब खत्म हो जाएगा। घटना क्या है, जैसे सपोज करिए कि दो सिक्का उछाला गया, ठीक है, दो सिक्के उछाले गए, ध्यान दो, दो सिक्के क्या किए गए, उछाले गए, ठीक है, दो सिक्का उछाला गया। अब इसकी प्रदर समष्टि अगर हम बनाएंगे तो क्या बनेगा, हेड हेड बनेगा, हेड टेल बनेगा, टेल हेड बनेगा, टेल टेल बनेगा। दो सिक्के को उछालने पर यही प्रदर समष्टि बनेगी। अब इसमें से जब हम दो सिक्का उछालेंगे तो या तो ये वाली कंडीशन होगी, या तो ये वाली, या तो ये वाली, या तो ये वाली। तो ये जो सैंपल स्पेस है इसी का सबसेट, जैसे हेड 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 टेल हमने ले लिया। इसका मतलब यह है कि अगर हम सिक्के को उछालते हैं और सिक्के को उछालते पर दोनों तरफ हेड आ जाए या एक तरफ हेड अगली बार टेल आ जाए, तो इसका मतलब हमारी घटना ई घटित हो जाएगी। कहने का मतलब प्रदर समष्टि के जो जो रिजल्ट्स, जो ध्यान दीजिएगा, प्रदर समष्टि के जो जो रिजल्ट्स, जो जो परिणाम हैं, उन परिणामों में से कुछ परिणामों को या सभी को सेलेक्ट कर लिया जाए तो उनके अकर होने की, उनके होने का ही उसको क्या कहते हैं, इवेंट कहते हैं। जैसे और समझाता हूं, इवेंट को जल्दी ई से, एफ से या ई वन ई टू से डिनोट किया जाएगा। और देखिए, एक पासा फेंका जाता है, ध्यान दो, एक पासा फेंका जाता है, ठीक है। अगर हम लोग एक पासा फेंकते हैं तो प्रदर समष्टि क्या बनेगी बताइए, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब इसमें बहुत सारे इवेंट, जैसे एक इवेंट ई वन बना लीजिए, एक आना या दो, मतलब देखो दोनों तो एक साथ हो नहीं सकते, या तो एक आएगा या तो दो। लेकिन अगर हमने पासे को फेंका, एक आ गया तब भी ये कहा जाएगा घटना ई वन हो गई, दो आ गया तब भी कहा जाएगा घटना ई वन हो गई, क्योंकि दोनों तो एक साथ आएगा नहीं। ऐसे और भी कोई इवेंट ई टू बना लीजिए, जैसे वन टू या थ्री, तो इसका मतलब है कि अगर एक दो तीन में से कोई भी आ जाए घटना ई टू घटित हो जाएगी। ऐसे ही अगर हम ई थ्री लिखते हैं तो लिखते हैं फोर फाइव एंड सिक्स। इसका मतलब समझ रहे होंगे आप लोग। तो हमेशा से ध्यान रखिएगा कि जो घटना होती है, जो इवेंट होती है, वो हमेशा उसके प्रदर समष्टि का सबसेट ही होती है, उसी में से वो निकाली जाती है। उसमें कुछ कंडीशंस होती हैं, अगर वो कंडीशंस फॉलो हो जाती हैं तो कहा जाता है कि वो इवेंट क्या हो गई, हो गई। अब देखो ध्यान से, अब यहाँ हम लोग लिखेंगे डियर स्टूडेंट्स किसी घटना की प्रायिकता, ध्यान रखो, किसी घटना की प्रायिकता, आराम से समझते चलिए, किसी घटना की प्रायिकता, इसको बोलते हैं probability of any event, probability of एनी इवेंट, किसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी। ध्यान दो, देखो कोई इवेंट, जैसे मान लीजिए कि हमारे पास एक सैंपल स्पेस बन गया, चलो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है, ये हमारे पास एक सैंपल स्पेस बन गया, क्लियर है। हमने एक इवेंट बना ली, वो इवेंट है कि टू आए या फोर आए या सिक्स आए, ये बन गई। अब हमें इस इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी पता करनी है। मतलब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जब हम पासे को फेंकेंगे, डाई जब थ्रो किया जाएगा तो दो, चार या छह, इसमें से कोई एक आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो ध्यान रखना डियर स्टूडेंट्स, प्रोबेबिलिटी को पीई से दिखाते हैं, इसका मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ई, इसका फार्मूला होता है N E upon N S. N E क्या है, number of element in event set and number of element in sample space. तो P E equal to N E, देखो इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, थ्री, और टोटल कितने एलिमेंट्स हैं, सिक्स। तो पीई का मतलब डियर स्टूडेंट्स कितना हो जाएगा, वन बाई टू। ये प्रोबेबिलिटी को फाइंड करने का तरीका होता है, ये प्रोबेबिलिटी को फाइंड करने का। ये एक फार्मूला तो आप लोग क्लास नाइन टेंथ में पढ़े थे, जो डायरेक्ट फार्मूला था, क्योंकि वहां पर हम लोग डायरेक्ट ये समझ पाते थे कि कितनी अनुकूल परिस्थितियां हैं, कितनी प्रतिकूल परिस्थितियां हैं, आराम से प्रोबेबिलिटी निकाल लेते थे। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होगा, हमें सैंपल स्पेस बनाना पड़ेगा, फिर इवेंट के बारे में डिस्कस करना पड़ेगा, तब जाकर के हम लोग उसको फाइंड कर पाएंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही मान लीजिए जैसे अभी इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी हो, सपोज करिए पी ई वन निकालनी है, तो क्या होगा, एन ई वन होगा अपान में एन एस होगा। अब एन ई वन कितना है, दो एलिमेंट है और टोटल कितने एलिमेंट है, सिक्स। तो कहने का मतलब वन बाई थ्री जो है इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। तो प्रोबेबिलिटी निकालने का दोनों तरीका आपको समझ में आ गया होगा। ये वो तरीका है जो आप क्लास नाइन टेंथ में सीखा करते थे, ये वो तरीका है जो मैं आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूं। तो ध्यान रखिएगा, अब जब हम लोग किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी फाइंड करेंगे, अब जब हम किसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी फाइंड करेंगे तो पहले उस इवेंट के बारे में सोचेंगे, उस इवेंट में कितनी कंडीशंस हैं और टोटल कंडीशंस कितनी हैं, उसके हिसाब से हम लोग प्रोबेबिलिटी को हमेशा फाइंड करते रहेंगे और करेंगे। अभी इसको आप लोग डियर स्टूडेंट्स फटाफट से नोट करिए, ठीक है, फटाफट से नोट करिए, ठीक है। अब देखिए इसी के बिहाफ पर मैं आप लोगों को सबसे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन सॉल्व करा देता हूं, फिर आगे बढ़ता हूं, जो आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है। दो क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे और ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है। फिर धीरे धीरे अभी घटनाओं के बारे में चर्चा करेंगे, कुछ और भी कंडीशंस आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, आप टेंशन मत लीजिएगा। आपसे कहा एक क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन देखिएगा आप लोग। एक सामान्य वर्ष में, ध्यान देना, एक सामान्य वर्ष में तिरपनवा रविवार होने की प्रायिकता प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ध्यान दें डियर स्टूडेंट्स, क्या कह रहा है, एक सामान्य वर्ष में तिरपनवां रविवार होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। सामान्य वर्ष का मतलब जो तीन सौ पैंसठ दिन का होगा, तीन सौ छियासठ दिन वाला लीप वर्ष हो जाता है। ये क्वेश्चन पूछ क्यों रहा है, मैं आपको पहले एक्सप्लेन करूं। ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत हो जाता है। देखो, सामान्य वर्ष में 365 डेज होते हैं। अगर हम इसको 365 को 7 से डिवाइड करें तो सात पचे पैंतीस होगा और यहां पर 15 बचेगा, ठीक है, ये देखिएगा ध्यान से, तो सात दूना चौदह, एक दिन बचेगा। देखो ध्यान से, इसका मतलब ये है कि जब हम एक सामान्य वर्ष की बात करते हैं तो एक सामान्य वर्ष में बावन सप्ताह होते हैं। बावन सप्ताह होने का मतलब प्रत्येक दिन बावन बार आता है, ईच डे अकर्स 52 टाइम्स, लेकिन एक दिन बच जाता है। अब ये जो एक दिन बच जाता है वो क्या हो सकता है, रविवार भी हो सकता है, सोमवार भी हो सकता है, मंगलवार भी हो सकता है, बुधवार भी हो सकता है, बृहस्पतिवार भी हो सकता है, कोई भी दिन वो हो सकता है। तो उसी के लिए पूछा जा रहा है कि उसके रविवार होने की प्रायिकता क्या होगी। तो आइए समझते हैं कि इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे, भाई एक दिन बचा है, अब वो दिन क्या क्या हो सकता है, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। कुल कितनी कंडीशन है, सेवन। आपके फेवर में कितनी आप चाहते क्या है, रविवार। एक कंडीशन है तो प्रायिकता क्या हो जाएगी, एक बटे सात। तो ध्यान रखिएगा, एक सामान्य वर्ष में तिरपन रविवार या तिरपनवा रविवार होने की प्रायिकता क्या हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स, एक बटे सात हो जाएगी। कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसका सोल्यूशन समझ लीजिए। सोल्यूशन आप कहेंगे चूंकि एक सामान्य वर्ष में, ध्यान समझना, एक सामान्य वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन अर्थात बावन सप्ताह होते हैं, ठीक, परंतु एक दिन, ध्यान दो, एक दिन शेष बचता है, एक दिन शेष बचता है जो कि हो सकता है, क्या क्या हो सकता है, सोमवार हो सकता है, ठीक, या मंगलवार हो सकता है, या बुधवार, या बृहस्पतिवार, या शुक्रवार, या शनिवार, या रविवार हो सकता है। तो कुल कितनी कंडीशन है बताइए आप लोग, one two three four five six seven. तो अब हमें क्या चाहिए, रविवार। अतः इसके रविवार होने की प्रायिकता, ध्यान दो, रविवार होने की प्रायिकता, अगर हम इसके रविवार होने की प्रायिकता ज्ञात करें तो इसमें रविवार एक ही बार तो दिख रहा है, एक, और कुल कंडीशन कितनी है सात, तो प्रायिकता हो जाएगी एक बटे सात। अब यहां लिख देंगे अतः एक सामान्य वर्ष में, ध्यान देना, एक सामान्य वर्ष में तिरपनवा रविवार होने की प्रायिकता इक्वल टू वन बाई सेवन। अब देखो इसी के बिहाफ पर सेवन क्वेश्चन बन सकते हैं। यहां पर जो हमने लिखा है कि एक सामान्य वर्ष में तिरपनवा रविवार होने की प्रायिकता, आपसे पूछा सकता है एक सामान्य वर्ष में तिरपनवा सोमवार होने की प्रायिकता, तभी प्रायिकता यही निकलेगी क्योंकि सोमवार की कंडीशन एक होगी और टोटल कंडीशन सेवन होगी तो प्रायिकता एक बटे सात हो जाएगी। ऐसे ही तिरपनवा मंगलवार की भी प्रायिकता वही होगी, बुधवार की भी होगी, सबकी वही होगी, लेकिन ज़्यादातर एग्जाम में तिरपनवा रविवार की प्रायिकता पूछी जाती है। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब आइए हम लोग नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। इसी में डियर स्टूडेंट्स, इसी में यहां पर पूछा जाता है जहां एक सामान्य वर्ष लिखा है यहीं पर लीप वर्ष आ जाता है। कहते हैं एक लीप वर्ष में तिरपनवा रविवार होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो एक लीप वर्ष में तिरपन रविवार होने की प्रायिकता दो बटे सात होती है। क्यों होती है थोड़ा समझिएगा। आप ऐसे लिखेंगे, आप कहेंगे चूंकि एक लीप वर्ष में टोटल तीन सौ छियासठ दिन होते हैं जिनमें बावन सप्ताह होते हैं, इसका मतलब प्रत्येक दिन बावन बार आता है, लेकिन दो दिन इस, उसमें एक दिन शेष बच रहा था, इसमें दो दिन शेष बचेगा जो निम्न प्रकार आ सकते हैं, जो कि निम्न प्रकार आ सकते हैं। जो दो दिन बचेंगे वो क्या क्या हो सकते हैं, देखो ध्यान से। हो सकता है डियर स्टूडेंट जो दे, दो दिन बचे वो सोमवार हो और मंगलवार हो, या मंगलवार बुधवार हो, या बुधवार बृहस्पतिवार हो, या बृहस्पतिवार शुक्रवार हो, या शुक्रवार शनिवार हो, या शनिवार रविवार हो, या रविवार और सोमवार हो। बाकी आगे सोमवार मंगलवार जो तो हो चुका है। तो इतनी कंडीशंस हो सकती हैं, या तो ये कंडीशन, या तो ये कंडीशन, या तो ये, या तो ये, या तो ये, या तो ये, या तो ये। आपको बताना पड़ेगा बचे हुए दो दिन निम्न प्रकार से आ सकते हैं, एक ये, एक ये, कुल कितनी कंडीशन हुई देखो टोटल सेवन कंडीशन बनी होंगी। अब इसमें रविवार आपको दो जगह दिख रहा होगा, एक रविवार यहाँ, एक रविवार यहाँ, एक शनिवार के साथ भी रविवार आ सकता है, एक रविवार के साथ भी सोमवार, मतलब सोमवार के साथ भी रविवार आ सकता है। तो दो जगह आपको रविवार दिख रहा है, इसलिए यहाँ पर जब आप लोग प्रायिकता निकालेंगे, जब इसकी डियर स्टूडेंट्स Probability निकालेंगे तो अनुकूल परिस्थिति कितनी हो जाएगी दो, और कुल परिस्थिति कितनी हो जाएगी सात, तो प्रायिकता हो जाएगी दो बटे सात।
ऐसे ही अगर तिरपन मंगलवार या सोमवार की बात करेगा तो सबकी प्रायिकता यही होगी। जैसे सोमवार की बात करें, देखो सोमवार एक यहां दिख रहा है, एक सोमवार यहां दिख रहा है, तो दो जगह आपको कंडीशन दिख रही है जो आपको चाहिए और टोटल कंडीशन आपको सेवन दिख रही है, तो प्रोबेबिलिटी टू बाई सेवन आराम से यहां पर हो जाएगी। एक दो तीन चार पांच छह सात। क्लियर हो गई बात। तो ये सबसे बेसिक क्वेश्चन थे, सबसे आसान क्वेश्चन थे जो आप लोगों के एग्जाम में डियर स्टूडेंट्स पूछे जाते हैं। क्लियर हो गया। चलिए इसको फटाफट से नोट करिए। अब हम लोग पढ़ेंगे कुछ घटनाओं के प्रकार। ये जो दो क्वेश्चन है ना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हो सकता है यही क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाएं। तो डियर स्टूडेंट्स इस दोनों क्वेश्चन को आप लोग ध्यान रखिएगा कि सामान्य वर्ष में तिरपनवें रविवार होने की प्रायिकता या तिरपनवें सोमवार या मंगलवार होने की प्रायिकता किसी भी दिन की पूछेगा तो एक बटे सात होगी, और अगर हम लीप वर्ष की बात करेंगे तो दो बटे सात होगी। कंडीशन को बना पाएगा तब भी ठीक है, नहीं बना पाएगा तब भी ठीक है, आराम से आप उसको कर सकते हैं। आइए अब हम लोग पढ़ेंगे घटनाओं के प्रकार। बड़ा इंपॉर्टेंट में जो मुख्य मुख्य घटनाएं हैं उनको हम आपको समझाते चलेंगे। आइए देखिएगा, टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स घटनाओं के प्रकार। घटनाओं के प्रकार जिसको हम लोग बोलते हैं types of events. Types of events, ध्यान देना, इसको हम लोग बोलेंगे घटनाओं के प्रकार, टाइप्स ऑफ इवेंट्स। ये जो इवेंट्स आपको बताएंगे इसमें से आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा सकता है। सबसे पहला है समसंभावी घटनाएं। पहला आप लोग पढ़ेंगे डियर स्टूडेंट्स को बोलेंगे समसंभावी घटनाएं। समसंभावी या समसंभवी भी कहीं कहीं लिखा रहता है, समसंभावी घटनाएं, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं dear students equally likely events, equally likely events. ठीक है, आइए समझते हैं कि ये इक्वली लाइकली इवेंट्स अर्थात समसंभावी घटनाएं क्या होती हैं। बड़ा सिंपल सी इसकी डेफिनेशन होती है कि ऐसी घटनाएं जिनके घटित होने की प्रायिकताएं समान हों उनको हम लोग समसंभावी घटना के नाम से जानते हैं। एग्जाम्पल देख लीजिए आप सभी लोग, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे हमने एक कॉइन को टॉस किया तो हेड और टेल आता है, इसकी दो इवेंट बना लिया हमने, एक E one equal to head आना और एक ई टू इक्वल टू दूसरी इवेंट बना ली जाएगी डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर टेल आना। ठीक है, अब आपको इतनी समझदारी आ चुकी है कि इवेंट ई वन के होने की प्रोबेबिलिटी अगर हम निकालेंगे तो वन बाई टू आएगी और इवेंट ई टू की निकालेंगे तब भी कितनी आएगी, वन बाई टू आएगी। यहाँ आप कह सकते हैं here P E one, P E one equal to P E two आपको मिल रहा है। अतः यहाँ आप कहेंगे अतः ई वन तथा ई टू, ध्यान देना ई वन तथा ई टू जो हैं वो क्या है, समसंभावी घटनाएं हैं, समसंभावी घटनाएं हैं। ध्यान रखना, ऐसी घटनाएं क्या कहलाती हैं? समसंभावी घटनाएं कहलाती हैं। ऐसी घटनाएं जिनके घटित होने की प्रायिकताएं समान हो उन्हें हम लोग समसंभावी घटना के नाम से जानते हैं। कोई और एग्जाम्पल देख लीजिए आप लोग, एक एग्जाम्पल और, जैसे S इक्वल टू एक पासा फेंका गया one two three four five six. अब इसमें भी कुछ इवेंट बना लीजिए, जैसे एक इवेंट हम बना लेते हैं ई वन, ठीक है, इसका मतलब है वन या टू आना। दूसरी इवेंट ई टू हमने बना लिया थ्री या फोर आना। एक इवेंट और हमने बना लिया, ये हो गया फाइव और सिक्स आना। समझ में आ रही बातें? तो इस सिचुएशन में अगर हम लोग क्या करते हैं, पी ई वन निकालते हैं तो आपको दिख रहा होगा कि टू बाई सिक्स होगा, मतलब वन बाई थ्री आएगा। पी ई टू निकालेंगे तब भी आपको वन बाई थ्री ही मिलेगा। अगर हम पी ई थ्री निकालते हैं तब भी हम लोगों को वन बाई थ्री ही जा करके मिल जाएगा। तो हर एक केस में ई वन के लिए भी, ई टू के लिए भी और ई थ्री के लिए भी यह जो घटना है उसके घटित होने की जो प्रायिकता है वो समान है। इसलिए इसलिए ये घटना जो ई वन है, ई टू है और ई थ्री है, ये कैसी घटनाएं हो जाएंगी? समसंभावी, ठीक है, जिसको हम लोग इक्वली लाइकली इवेंट्स भी बोलते हैं, इक्वली लाइकली इवेंट्स भी इसको हम लोग बोलते हैं, इक्वली लाइकली इवेंट्स ये हो जाएंगी। तो पहली घटना आपको समझ में आ गई होगी, ऐसी घटना जिसके घटित होने की प्रायिकताएं समान हो उनको हम लोग इक्वली लाइकली घटना या इक्वली लाइकली इवेंट्स अर्थात समसंभावी घटना के नाम से जानते हैं। लेक्चर बेहद इंपॉर्टेंट हो रहा है डियर स्टूडेंट्स, बोर मत होइएगा, समझते चलिएगा। अगला समझिएगा, अगली घटना है डियर स्टूडेंट्स निश्चित तथा अनिश्चित। पहले आप लोग समझिएगा, दूसरी घटना है निश्चित घटना। निश्चित घटना, ठीक है, निश्चित घटना जिसको हम लोग बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स श्योर इवेंट, ठीक, श्योर इवेंट। ऐसी घटना जिसके घटित होने की प्रायिकता, जैसे अगर E1 कोई घटना है और पी ई वन जो है वो वन आ गया, तो यहाँ पर जो E1 है उसे हम लोग क्या कहेंगे, निश्चित घटना कहेंगे। निश्चित मीन्स श्योर इवेंट के नाम से इसे जाना जाएगा। ऐसी घटना जिसके घटित होने की प्रायिकता 100% हो, एक हो, उसे हम लोग निश्चित घटना के नाम से जानते हैं। देखो समझो कैसे, देखिए जैसे हमने क्या किया, एक डाइस थ्रो किया one two three four five six, ठीक है। अब आपसे कहा जाए कि एक ऐसी घटना है, जैसे ई एक घटना है, ठीक है, एक घटना है पासे पर, ध्यान दो, पासे पर सात से कम अंक आना, सा कम अंक आना, पासे पर सात से कम अंक आना। तो इसमें जितने भी अंक हैं वो सब सात से कम ही हैं। तो यहाँ पर अगर हम इसकी प्रोबेबिलिटी निकालेंगे तो क्या आएगी, सिक्स बाई सिक्स ही आएगी, है ना, सिक्स बाई सिक्स आएगी। तो पीई जो है डियर स्टूडेंट्स वो कितना आ जाएगा, वन। तो ये कौन सी इवेंट हो गई, श्योर इवेंट। श्योर इवेंट में क्या होता है कि जो हमारा एन ई होता है वो एन एस के इक्वल हो जाता है। तो हम पीई जब फार्मूला लगाते हैं तो एन ई अपान एन एस करते हैं। अब चूंकि दोनों सेम होते हैं तो कैंसिल होकर के हमारा पीई जो है वो वन आ जाता है। तो जब कोई इवेंट अपने सैंपल स्पेस के बराबर हो जाती है तो उस सिचुएशन में वह घटना निश्चित घटना कहलाती है। निश्चित घटना के घटित होने की प्रायिकता सदैव कितनी होगी, वन होगी। ये आप लोगों को समझना था। क्लियर हो रही हैं बातें डियर स्टूडेंट्स, अच्छे तरीके से सब कुछ ठीक है, क्लियर करते चलिएगा, है ना। ये है। या सपोज करिए जैसे कहा जाए कि एक टोकरी है, उस टोकरी में दस सेब रखे हुए हैं, दसों सेब एकदम नीट एंड क्लियर अर्थात अच्छे हैं। कोई भी रैंडमली आंख मूंद के उसमें से एक सेब निकालता उसके अच्छा होने की प्रायिकता, तो सारे सेब अच्छे हैं तो जो सेब आप निकालेंगे वो भी अच्छा ही होगा। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, वन हो जाएगी। और ये कैसी घटना कहलाएगी, निश्चित घटना कहलाएगी, श्योर इवेंट कहलाएगी। क्लियर हो गई बातें। अगला है डियर स्टूडेंट्स अनिश्चित या असंभव घटना, इसको बोलेंगे हम लोग अनिश्चित, ठीक है, अनिश्चित या इसको हम लोग असंभव घटना कहते हैं, असंभव घटना, ठीक। इंग्लिश में इसको हम बोलेंगे अनसर्टेन, या आप कह सकते हैं इसको इम्पॉसिबल इवेंट कहते हैं, इम्पॉसिबल इवेंट, इम्पॉसिबल इवेंट, ठीक है। इसमें क्या होगा कि अगर हमारी कोई इवेंट है ई, ठीक है, तो इसके अगर घटित होने की प्रायिकता प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाए तो यहाँ पर जो ई होगी उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इम्पॉसिबल इवेंट के नाम से जानेंगे। जैसे इसी में समझ लीजिए अगर किसी पासे को फेंका जाए तो छः से बड़ा अंक आने की प्रायिकता, छः से बड़ा अंक इसमें है ही नहीं तो आएगा कहाँ से, तो ये कौन सी घटना हो गई, अनिश्चित घटना हो गई, इम्पॉसिबल इवेंट हो गई। इम्पॉसिबल इवेंट को डियर स्टूडेंट्स हमेशा जो है पी फाइव से दिखाते हैं, पी फाइव से दिखाते हैं क्योंकि इसमें कोई एलिमेंट नहीं होता है। तो अनिश्चित घटना मतलब ऐसी घटना जिसके घटित होने की जो प्रायिकता है, जिसके होने की जो प्रोबेबिलिटी है डियर स्टूडेंट्स वो कितनी है, जीरो है, उसे हम अनिश्चित घटना या असंभव घटना के नाम से जानते हैं। क्लियर हो गई बातें। चलिए इसको आप लोग फटाफट से नोट करिए, फिर हम चलते हैं धीरे धीरे आगे की तरफ और प्रकार की घटनाओं को धीरे धीरे डिस्कस करते हुए डियर स्टूडेंट्स आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। अब हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, बस आप लोग हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए और सारे टॉपिक को बेहतर तरीके से डियर स्टूडेंट समझते चलिए, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सभी लोगों को समझ में आने वाला है, ठीक है। चलिए फटाफट से इसको नोट करिए, मैं इसको हटाता हूं। अगली घटना जो है डियर स्टूडेंट ध्यान दो, अगली घटना है हमारी स्वतंत्र घटना है। डियर स्टूडेंट देखिएगा, अगली घटना है हमारी स्वतंत्र घटना।
स्वतंत्र घटनाएं, ठीक है, स्वतंत्र घटनाएं जिसको हम लोग बोलते हैं इंडिपेंडेंट इवेंट्स, इंडिपेंडेंट इवेंट्स, ठीक है। इंडिपेंडेंट इवेंट्स को कहते हैं। दो या दो से अधिक घटनाएं परस्पर स्वतंत्र कही जाती हैं यदि एक घटना की घटित होने से दूसरी घटना घटित होने पर कोई प्रभाव ना पड़े। जैसे दो घटनाएं हैं E1 और E2, वो स्वतंत्र घटनाएं कहलाएंगी जब एक के घटित होने पर दूसरे पर कोई प्रभाव ना पड़े। जैसे अगर हम एक पासे को फेंकते हैं, पहली बार दो आ जाता है तो अगली बार फेंकने पर छः आएगा, इससे इसमें कोई रिलेशन नहीं है। अगर पहली बार दो आया है तो अगली बार छः आ सकता है या अगली बार दो भी आ सकता है, मतलब इस पर दो आने का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो इस प्रकार की घटना को स्वतंत्र घटना कहा जाता है। तो आप लिख लीजिएगा E1 और E2 दो घटनाएं स्वतंत्र घटनाएं कहलाती हैं। अगर E1 के घटित होने का कोई प्रभाव E2 पर नहीं पड़ता है तो E1 और E2 जो होती हैं वो स्वतंत्र घटनाएं कहलाती हैं। अगला डियर स्टूडेंट्स है परतंत्र घटनाएं। परतंत्र घटना का मतलब है कि जब एक घटना का प्रभाव दूसरी घटना पर पड़ता है। ध्यान देना, एक है अगली परतंत्र घटनाएं, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे डिपेंडेंट इवेंट्स। क्या बोलेंगे डियर स्टूडेंट्स? डिपेंडेंट इवेंट्स, ठीक है। ऐसी इवेंट्स जब एक का दूसरे पर प्रभाव पड़ेगा तब उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Dependent events. जैसे मान लीजिए बावन ताश की गड्डी में से एक ताश का पत्ता निकाल लिया जाता है, अगली बार जब हम लोग उसमें से फिर से एक पत्ता निकालेंगे तो चूंकि ये एक पत्ता निकाला गया है तो अगले के लिए उस पर प्रभाव पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पहले हम बावन पत्तों में से एक पत्ता निकाल रहे हैं, अब हम इक्यावन में से ही एक पत्ता निकाल पाएंगे। तो पहली बार जो घटना हुई है वो पत्ता इसमें कम हो गया, वो पत्ता दोबारा हम चाहेंगे दोबारा हमें नहीं मिलेगा। तो पहली बार जो ये घटना घटित हुई है उसका इस पर प्रभाव पड़ेगा। तो इस प्रकार की घटना क्या कहलाएगी? परतंत्र घटना कहलाएगी, डिपेंडेंट इवेंट कहलाएगी। लेकिन अगर वही ताश का पत्ता निकाल के फिर इसमें रख दें, इस वही ताश का पत्ता निकाल के फिर इसमें रख दें, तब हम दोबारा करेंगे तो फिर से बावन पत्ते हो जाएंगे, तब ये स्वतंत्र हो जाएगी। पहले जब निकाल लेंगे तो अगली बार उसका प्रभाव पड़ेगा कि एक, एक पत्ता उसमें कम हो चुका है, लेकिन अगर उसी पत्ते को फिर उसी में रख दिया तो स्वतंत्र घटना हो जाएगी। समझ गए? तो अगर एक घटना का प्रभाव दूसरी घटना पर पड़ेगा तब वो परतंत्र घटना होगी। और, और क्या डियर स्टूडेंट्स, और अगर उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा तो वो कौन सी घटना होगी? प्रभाव पड़ेगा तो हाँ, प्रभाव नहीं पड़ेगा स्वतंत्र होगी, और प्रभाव पड़ेगा तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? परतंत्र इवेंट के नाम से जानेंगे, डिपेंडेंट इवेंट के नाम से जानेंगे। अब देखते हैं डियर स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट घटना, नेक्स्ट इवेंट के बारे में। नेक्स्ट इवेंट जो है डियर स्टूडेंट्स हमारी वो है, उसका नाम है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स, जिसको हिंदी में बोलते हैं परस्पर अपवर्जी घटनाएं। और डियर स्टूडेंट्स ये परस्पर अपवर्जी घटनाएं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनका यूज बहुत ही ज़्यादा होता है। तो आइए हम लोग समझ लेते हैं कि परस्पर अपवर्जी घटना किसे कहते हैं। तो हम लोग लिखेंगे परस्पर अपवर्जी घटनाएं। ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स, परस्पर अपवर्जी घटनाएं। अगर डियर स्टूडेंट्स अभी तक आप लोगों ने लेक्चर को शेयर नहीं किया है तो आप बहुत ही गलत कर रहे हैं मेरे साथ। प्लीज एक बार सभी लोग लेक्चर को शेयर कर दीजिए। इसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग इंग्लिश में बोलेंगे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स, ठीक है, एक्सक्लूसिव इवेंट्स के नाम से इसको हम लोग जानते हैं इंग्लिश में। अब देखिए ये परस्पर अपवर्जी घटना होती क्या है। नियमतः अगर कहा जाए तो कहते हैं कि ऐसी दो घटनाएं जो कभी भी साथ साथ ना हो सके, दोनों घटनाएं अगर साथ साथ नहीं घटित हो सकती हैं तो ऐसी घटना को परस्पर अपवर्जी घटना कहा जाता है। जैसे एक सिक्के को उछाला जाए तो सिक्के पर हेड आना और टेल आना दोनों एक साथ नहीं हो सकता है। एक ही सिक्के को अगर आप उछाल रहे हैं तो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, दोनों कंडीशन एक साथ नहीं हो सकती हैं। ऐसी घटना को हम लोग क्या कहेंगे, परस्पर अपवर्जी घटना कहेंगे। और कुछ एग्जाम्पल लेकर के मैं स्पष्ट कराने का प्रयास करता हूं और इसको पहचान करने का तरीका बताता हूं। सपोज करिए एक डाइस, एक पासा फेंका गया तो प्रतिदर्श समष्टि बनाना तो अभी तक आपको आ गया होगा। ये जो सैंपल स्पेस बनेगा वो S equal to one two three four five six इस तरीके से बन जाएगा। सपोज करिए डियर स्टूडेंट्स कि एक इवेंट हम बनाते हैं E1 जो कि है वन थ्री और फाइव, मींस ऑड नंबर का। एक इवेंट मैं बना लेता हूं E2 जो कि टू फोर और सिक्स का है। अब अगर ये घटना घटित होगी तो ये नहीं होगी। इस घटना के घटित होने का मतलब एक तीन या पांच आना और इस घटना के घटित होने का मतलब दो चार या छह आना। तो यहां पर दोनों घटना एक साथ नहीं हो सकती, या तो ये घटित होगी या तो ये घटित होगी। इसकी पहचान क्या होती है डियर स्टूडेंट्स, यहां पर दोनों घटनाओं का जब आप इंटरसेक्शन निकालेंगे तो आपको सदैव फाइव मिलेगा। सदैव क्या मिलेगा, फाइव, मीन्स उसमें कुछ कॉमन होगा ही नहीं। और आप सिंपल सी बात है कि अगर दोनों घटनाओं में कुछ कॉमन नहीं होगा तो वो दोनों घटनाएं डियर स्टूडेंट्स एक साथ घटित नहीं हो सकती हैं। ऐसी घटनाओं को परस्पर अपवर्जी घटना के नाम से जाना जाता है। परस्पर अपवर्जी घटना के सदैव या शब्द का प्रयोग होता है। अभी मैं आपको एक थ्योरम पढ़ाऊंगा, योग का नियम, उसमें आपको सिखाया जाएगा कि परस्पर अपवर्जी घटनाओं को सदैव जोड़ा जाता है। तो परस्पर अपवर्जी घटना की पहचान अभी धीरे धीरे आपको हो जाएगी और इसके बिहाफ पे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ध्यान से समझते चलना, ठीक है। लेक्चर पूरा देखिएगा, ये चैप्टर हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। अगली घटना है डियर स्टूडेंट जिसका नाम है संयुक्त घटना है, जिसको बोलते हैं कंपाउंड इवेंट्स। जिसको बोलेंगे डियर स्टूडेंट्स हम लोग संयुक्त घटनाएं, ठीक, जिसको हम लोग बोलते हैं कंपाउंड कंपाउंड इवेंट्स, ठीक है। कंपाउंड इवेंट्स का मतलब होता है ऐसी इवेंट्स जो साथ साथ हो सके, the events which can occur together, ठीक है, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, स्वतंत्र घटना बोलते हैं या उन्हें संयुक्त घटना बोलते हैं। एग्जाम्पल समझाता हूं। जैसे मान लीजिए S इक्वल टू आपने एक सैंपल स्पेस बनाया वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक, और एक इवेंट हो गई E1 जिसमें वन टू थ्री और फोर आपने कर लिया। एक दूसरी इवेंट हो गई, सपोज करिए हो गई थ्री फोर से ले लीजिए, फोर फाइव और सिक्स ले लीजिए। अब डियर स्टूडेंट्स अगर हम इस इवेंट की बात करें तो इस इवेंट में वन आएगा तो ये इवेंट हो जाएगी, ये घटना घटित हो जाएगी। टू आएगा तब भी ये इवेंट, ये घटना घटित हो जाएगी। थ्री आएगा तब भी ये घटना घटित हो जाएगी। फोर आएगा तब भी ये घटना घटित हो जाएगी। लेकिन डियर स्टूडेंट्स अगर फोर आएगा तो घटना ई वन तो घटित होगी ही, साथ ही साथ घटना ई टू भी घटित हो जाएगी। मतलब ये दोनों घटनाएं एक साथ घटित हो सकती हैं। उसका रीजन क्या है कि इन दोनों घटनाओं में एक एलिमेंट जो है डियर स्टूडेंट्स वो क्या है, कॉमन है, इसीलिए घटनाएं साथ साथ घटित हो सकती हैं। और जो घटनाएं साथ साथ घटित हो सकती हैं डियर स्टूडेंट्स उसे हम लोग क्या कहते हैं, संयुक्त घटना के नाम से जानते हैं, कंपाउंड इवेंट्स के नाम से जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर हम केवल दो इवेंट की बात करते हैं E1 और E2 की, और हमें ये चेक करना है कि परस्पर अपवर्जी है कि नहीं, तो हमें देखना होगा कि इन दोनों में कुछ कॉमन तो नहीं है। अगर कॉमन नहीं है तो ये परस्पर अपवर्जी हो जाएंगी। अगर E1 इंटरसेक्शन E2 निकालते हैं और सम वैल्यू आपको यहां से मिल जाती है, तब वो घटनाएं क्या कहलाएंगी, संयुक्त घटनाएं कहलाएंगी। इस चीज को दिमाग में बैठाने की आवश्यकता है, आपको समझ में आया होगा। और ये दोनों चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। क्लियर हो गई बात। अब आइए हम थोड़ी सी चर्चा करते हैं प्रायिकता पर। प्रायिकता निकालने का फार्मूला क्या हुआ करता है ये मैं आपको सिखा चुका हूं। प्रायिकता से संबंधित कुछ थ्योरम्स हैं, अब उनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। आइए धीरे धीरे करके हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं और चीजों को डियर स्टूडेंट्स हम लोग समझते हैं। ठीक है, इसको मैं इरेज करूंगा तब आगे की तरफ बढ़ूंगा। धीरे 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 सारे टॉपिक को आप सभी लोगों को समझते हुए चलना है, अपने कंसेप्ट को अच्छे से मजबूत करते हुए चलना है, ध्यान से समझते चलिएगा डियर स्टूडेंट। ठीक है, देखिए सबसे पहले हम लोग यहां बात करेंगे प्रायिकता निकालते कैसे हैं, जो कि मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। प्रायिकता जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोबेबिलिटी, है ना, प्रोबेबिलिटी। तो किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी अर्थात प्रायिकता हम कैसे ज्ञात करते हैं, उसके लिए आपको फार्मूला बताया गया है कि पीई इक्वल होता है एनई अपान में डियर स्टूडेंट्स किसके, एनएस के इक्वल होता है। यही प्रोबेबिलिटी निकालने का यहां पर फार्मूला होगा। इसके पहले जो आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ा था वो क्या हुआ करता था, number of favourable outcomes upon total number of outcomes, अर्थात अनुकूल परिस्थितियां बटे कुल परिस्थितियां। लेकिन यहां पर कंडीशन जो है बदल रही है। अब इसमें एक नोट पॉइंट ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, ठीक है, एक नोट पॉइंट ध्यान रखिएगा। यहां कहते हैं यदि यदि कोई घटना, ध्यान दो, यदि कोई घटना, ठीक है, यम प्रकार से घटित हो और यन प्रकार से घटित ना हो, कोई घटना यम प्रकार से, ध्यान देना, यम प्रकार से घटित हो, ठीक, परंतु यन प्रकार से, ध्यान देना, यन प्रकार से घटित ना हो, ठीक, घटित ना हो, तो उस घटना के घटित होने की प्रायिकता एन ई जो है वो n upon m plus n होगा। घटित होने की प्रायिकता पहले पता करो, तो घटित होने की प्रायिकता क्या होगी, P E equal to m upon m plus n. और उस घटना के ना घटित होने की प्रायिकता को पी ई बार से दिखाया जाएगा और ये इक्वल होगा n upon m plus n, ठीक है, n upon m plus n. इसमें कुछ खास नहीं है, आप ध्यान से समझिए डियर स्टूडेंट्स, कितना आसान है कि भाई सिंपल सी बात है, जब हम घटित होने की बात कर रहे हैं तो घटित होने के प्रकार बटे कुल प्रकार, और ना घटित होने की बात करें तो ना घटित होने के प्रकार बटे कुल प्रकार, यही इसका क्या हो रहा है, फार्मूला हो जा रहा है। क्लियर हो गई बातें, आई होप आपको समझ में आ गई होंगी। अब इस प्रायिकता से रिलेटेड कुछ थ्योरम्स हैं जिन्हें आप लोगों को ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, देखिएगा ध्यान से डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, ये बात समझ में आ रही है आपको, पीई का मतलब घटना के घटित होने की प्रायिकता, पीई बार लगा हो या डैश लगा हो, दोनों का मतलब होता है कुछ घटना के ना घटित होने की प्रायिकता, ठीक है। बार लगा होगा या नॉट लगा होगा उसका मतलब होगा उसके ना घटित होने की प्रायिकता। थ्योरम समझिए, ध्यान देना, if E is any event, if E is any event, अगर ई कोई इवेंट है, ठीक, यहां लिख सकते हैं आप of sample space S, then पहली कंडीशन होती है कि जो पीएस होगा वो वन होगा, इसको हम लोग बोलते हैं निश्चित घटना, मैंने अभी आपको पढ़ाया था। दूसरी कंडीशन पी फाई, इसकी वैल्यू जीरो होगी, पी फाई का मतलब अनिश्चित घटना, असंभव घटना। तीसरी कंडीशन होती है डियर स्टूडेंट्स की पीई प्लस, ध्यान देना, पीई प्लस पीई not, किसी घटना के होने की प्रायिकता और ना होने की प्रायिकता का योगफल सदैव एक होता है। अगली चीज डियर स्टूडेंट, जो प्रोबेबिलिटी होती है वो हमेशा less or equal than one and greater or equal than zero होती है। ये फाइव इंपॉर्टेंट थ्योरम्स हैं जो आपको ध्यान रखना है। पहली चीज, किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी जीरो और एक तक ही हो सकती है, निगेटिव में भी नहीं होगी और एक से ज्यादा भी नहीं हो सकती है। जीरो केवल एक ही स्पेशल केस में होगी जब वो असंभव घटना होगी, मींस इम्पॉसिबल इवेंट होगी। वन केवल तब हो सकती है जब वो श्योर या सर्टेन या जिसको आप निश्चित घटना कहते हैं तब होगी। किसी भी घटना के होने की प्रायिकता और उसके ना होने की प्रायिकता का योगफल एक होता है। कैसे सर?
अगर आप किसी से कहते हैं कि 70% चांस है कि मैं इस काम को करूंगा, तो उसके साथ ये भी जुड़ा होता है कि 30% चांस है कि आप उस काम को नहीं करेंगे। इसलिए किसी काम को करने की प्रोबेबिलिटी और ना करने की प्रोबेबिलिटी दोनों का सम वन है, अर्थात 100% है। इतनी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी। अब आइए हम आगे बात करते हैं। अगला है घटना के अनुकूल तथा प्रतिकूल संयोगानुपात। आइए समझते हैं डियर स्टूडेंट्स, टॉपिक है अनुकूल तथा प्रतिकूल, किसके? घटना के अनुकूल तथा प्रतिकूल संयोगानुपात। लेक्चर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो रहा है डियर स्टूडेंट्स, कहीं पर भी आप लोग स्किप मत करिएगा, ठीक है। लगातार आप लोग लेक्चर में बने रहिएगा। हमारा मार्कर नीचे गिर गया, वो मैं उठा रहा हूं, ठीक है। टॉपिक है घटना के अनुकूल तथा प्रतिकूल संयोगानुपात, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। घटना के अनुकूल अनुकूल तथा प्रतिकूल प्रतिकूल संयोगानुपात, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान समझ लीजिएगा, बहुत ही आसान है, ठीक। घटना के अनुकूल तथा प्रतिकूल संयोगानुपात, इसको हम बोलते हैं odds in favour and against of and favour. Odds, odds in favour, in favour, ठीक, and against in favour, and against in favour, ठीक है। आइए समझते हैं क्या होता है इसका मतलब, ठीक है। अब ध्यान से सभी लोग समझिएगा डियर स्टूडेंट, इसका मतलब क्या होता है। देखो, अगर कि कोई घटना, अगर कोई घटना यम प्रकार से हो सकती है, ध्यान देना, अगर कोई घटना यम प्रकार से हो सकती है, ठीक है, हो सकती है, ठीक, तथा एन प्रकार से नहीं हो सकती है, नहीं हो सकती है, ध्यान देना, नहीं हो सकती है, तो यम अनुपाते यन को, यम अनुपाते यन को अनुकूल संयोगानुपात कहते हैं, अनुकूल संयोगानुपात कहते हैं, ध्यान देना, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तथा यन रेशियो एम जो होगा, इसको हम लोग प्रतिकूल, इसको हम लोग प्रतिकूल संयोगानुपात कहते हैं। ध्यान रखिएगा, यम रेशियो एन जो है उसको अनुकूल संयोगानुपात कहा जाएगा और एन रेशियो एम जो होगा उसको प्रतिकूल संयोगानुपात कहा जाएगा। इसका मतलब है यम क्या है, जितने प्रकार से घटना हो सकती है, एन का मतलब जितने प्रकार से घटना नहीं हो सकती है। अब यहां पर मान लो हम पीई निकालना चाहें, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट, तो क्या होगा, m upon m plus n, ठीक है, जितने प्रकार से हो सकती है अपान टोटल। अगर यहां से हम पीई नॉट निकालते हैं तो एन अपान क्या होगा, एम प्लस एन हो जाएगा। इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। छोटा सा एग्जाम्पल देखिए, जैसे आपसे कहा जाए किसी घटना के अनुकूल संयोगानुपात एक अनुपात तीन है, अनुकूल है, क्या है बच्चों, अनुकूल संयोगानुपात है एक अनुपात तीन, तो इस घटना के घटित होने की प्रायिकता तो अनुकूल है, ये होने की है, ये ना होने की है, तो one upon one plus three का मतलब क्या हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा। और ना होने की निकालेंगे थ्री अपान वन प्लस कितना हो जाएगा बताओ, थ्री हो जाएगा, इसका मतलब थ्री बाई फोर हो जाएगा। ये घटना के होने की प्रायिकता, ना होने की प्रायिकता। अगर ये प्रतिकूल अनुपात दिया होगा तो इसका अर्थ जो है वो बदल जाएगा। क्लियर हो गई बातें। अनुकूल संयोगानुपात जब दिया जाता है तो उसमें पहले जितने प्रकार से घटना घटित हो सकती है वो लिखा रहता है और उसमें जितने प्रकार से नहीं हो सकती वो लिखा रहता है। इसको आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है प्रायिकता पर दो मूलभूत नियम है। प्रोबेबिलिटी पर टू इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, जो इंपॉर्टेंट रूल हैं, जिनका यूज करके ही मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं। जिसमें पहला नियम है डियर स्टूडेंट्स योग का नियम। आइए समझते हैं योग का नियम क्या होता है। ध्यान देना सभी लोग, योग का नियम, योग का नियम, ठीक है, इसको बोलेंगे law of, law of addition, हम लोग इसको बोलेंगे लॉ ऑफ एडिशन, जिसको हम बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स योग का नियम। आइए समझते हैं कि योग का नियम होता क्या है। ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स, कहते हैं यदि E one comma E two comma E three dot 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 E N परस्पर अपवर्जी घटनाएं हों, परस्पर अपवर्जी घटनाएं हों तथा इनके घटित होने की प्रायिकता, प्रायिकता ध्यान देना, प्रायिकता क्रमशः P1 comma P2 comma P3 dot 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 Pn हो तो, हो तो। अब देखो ध्यान से डियर स्टूडेंट्स, ये जो घटनाएं हैं ये कैसी घटनाएं हैं, परस्पर अपोजिट घटनाएं हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं। इसका मतलब ये सारी की सारी घटनाएं एक साथ नहीं हो सकती हैं, तो इन घटनाओं में से कोई एक ही घटना घटित होगी। तो इनमें से किसी एक के घटित होने की प्रायिकता को ज्ञात करने के लिए इन सब की प्रायिकताओं को जोड़ा जाता है। तो यहां लिखेंगे इनमें से इनमें से किसी एक किसी एक के घटित होने की प्रायिकता, होने की प्रायिकता, ध्यान देना, ये बराबर होगा हमारा P1 plus P2 plus P3 plus dot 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 Pn। समझ आ रहे हैं? तो ये घटनाएं दो के लिए, मतलब ये जो रूल है ये दो घटनाओं के लिए भी फॉलो है, थ्री मतलब थ्री इवेंट्स के लिए भी फॉलो है, सबके लिए। दो घटनाएं हैं और परस्पर अपवर्जी हैं, तो उनमें से किसी एक के घटित होने की प्रायिकता को ज्ञात करने के लिए दोनों घटनाओं की प्रायिकताओं को जोड़ लिया जाएगा। अगर कोई तीन घटनाएं हैं उसमें से किसी एक घटना के घटित होने की वहां पर बात हो रही तो उसमें से उन घटित होने की प्रायिकताएं जो होगी उनको क्या किया जाएगा, जोड़ लिया। अभी क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे तो अच्छे से आप लोगों का स्पष्ट हो जाएगा, टेंशन ना लीजिए। आगे समझते हैं। अगला है डियर स्टूडेंट्स गुणन का नियम। अगला है हमारा गुणन का नियम। आइए यहां पर हम लोग समझते हैं कि गुणन का नियम क्या है। गुणन का नियम जिसको हम बोलेंगे लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन, ध्यान देना, इसको बोलेंगे law of multiplication, law of multiplication, ठीक है। लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स। यहां पर बताया जाता है कि अगर हमारे पास इवेंट है E one, E two, dot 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 E N, और ये कैसी इवेंट है, स्वतंत्र इवेंट है, स्वतंत्र इवेंट है। तो स्वतंत्र इवेंट है इसका मतलब ये सभी लोग साथ साथ हो सकती हैं। और सपोज करो इनके घटित होने की प्रायिकता P1, P2, dot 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 क्या है, Pn है। तो इन सब घटनाओं के एक साथ होने की प्रायिकता, ध्यान दो, इन सभी घटनाओं के एक साथ, ध्यान देना, एक साथ होने की प्रायिकता, अगर इन सभी घटनाओं के एक साथ होने की प्रायिकता हम पता करें तो इनकी प्रायिकताओं के गुणनफल के बराबर होता है। तो ध्यान रखिएगा, जब घटनाएं परस्पर अपवर्जी होंगी तो वो घटनाएं एक साथ घटित नहीं हो सकती हैं, तो उनमें से किसी एक घटना के घटित होने की प्रायिकता को ज्ञात करने के लिए <coughs> हम लोग क्या करते हैं, उन सभी घटनाओं की प्रायिकताओं का योगफल ज्ञात करते हैं। और अगर वो सारी घटनाएं स्वतंत्र हैं और उनके सभी के घटित होने की प्रायिकता हम लोगों को ज्ञात करना है तो उनके होने की प्रायिकताओं को गुणा करते हैं, जिसको गुणन का नियम कहते हैं। कभी-कभी आपसे कहेगा कि इसमें से कोई कोई घटना घटित ना हो, कोई घटना ना हो, कोई घटना ना हो की प्रायिकता, तो ये हो जाएगा one minus P one into one minus P two dot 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 one minus P N हो जाएगा। याद रखिएगा। अगर कहेगा कोई नंबर, कुल मिला के सिंपल सी बात है, अगर कहेगा सारी घटना एक साथ हो तो सारी घटनाओं के घटित होने की प्रायिकताओं को हम गुणा कर लेंगे। अगर कहेगा सारी घटनाएं एक साथ ना हो तो उनके ना होने की प्रायिकताओं को एक साथ गुणा कर लेंगे। कभी कभी ऐसे कहेगा कम से कम एक घटना घटित हो तो इसको ना घटित होने की प्रायिकता को एक में से घटा देंगे तो कम से कम एक घटना के घटित होने की प्रायिकता आ जाएगी। बस इतना सा टॉपिक था जो आप सभी लोगों को समझना था। प्रोबेबिलिटी के सारे कंसेप्ट कंप्लीट हो गए। अब आइए हम इन सारे कंसेप्ट का यूज करते हुए कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को सॉल्व करा करके दिखाते हैं, जिससे आपका बेहतर तरीके से तैयार हो जाएगा। फटाफट से डियर स्टूडेंट समझते चलिएगा खूब ध्यान से। जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक लेक्चर को कंटिन्यू देखा है तो अब थोड़ी देर और बने रहिए और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनको हमारे साथ सॉल्व कर लीजिए, जिससे ये चैप्टर आप लोगों का 100% तैयार हो सके, आपके माइंड का प्रत्येक तरह का डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, जितना क्वेश्चन मैं सॉल्व करा रहा हूं इन्हीं सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिए, नोट्स प्रिपेयर कर लीजिए। उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर भी मैं डिस्कस करूंगा, उसके लिए आप टेंशन मत लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। डियर स्टूडेंट्स देखिए ध्यान से, फर्स्ट क्वेश्चन ध्यान देना, कह रहा है कि एक पासे की फेंक में, देखिए क्वेश्चन है, एक पासे की फेंक में फेंक में तीन से बड़ा अंक, तीन से बड़ा अंक प्राप्त करने की प्रायिकता, बड़ा अंक प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ध्यान देना, प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ऐसे हल्के में मत लीजिए। ये क्वेश्चन यूपीबीटीई की तरफ से 2011 में पूछा जा चुका है। देखिए अभी आप लोग देखिए सॉल्व करने का मेथड क्या है, देखिए समझिए ध्यान से। कितना पासा फेंक, एक, एक पासा फेंका जा रहा है डियर स्टूडेंट्स। देखो सोल्यूशन जब आप इसका करोगे तो आप कैसे करोगे, ठीक है। आप पहले यहां देखो, प्रश्नानुसार आप पहले प्रतिदर्श समष्टि बना लीजिए। जब प्रतिदर्श समष्टि बनाएंगे तो एक पासे को फेंकने पर 1 2 3 4 5 6 ये कंडीशन यहां पर बनती हैं। अब उस घटना की बात कर लेते हैं जिस घटना के घटित होने की प्रायिकता पूछ रहा है। तीन से बड़ा अंक तो चार पांच और क्या हो गया छह, तीन से बड़ा अंक आना है। अब देखो हमें क्या निकालना है डियर स्टूडेंट्स, प्रोबेबिलिटी निकालना है। तो पी इक्वल टू फार्मूला बताया गया है, एन ई अपान में कितना होगा, एन एस होगा। तो P equal to N E की वैल्यू बताइए मुझे, कितने एलिमेंट है, वन टू थ्री एलिमेंट यहाँ है और टोटल एलिमेंट्स कितने हैं, सिक्स हैं। तो probability of this type of event is equal to one by two, ये डियर स्टूडेंट्स आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अर्थात एक पासे को फेंकने पर तीन से बड़ा अंक आने की प्रायिकता एक बटे दो है।
क्लियर हो गई बातें। ये इसको सॉल्व करने का तरीका है। और डियर स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है 2011 में। अगला क्वेश्चन जो मैं सॉल्व कराने चल रहा हूं, ये क्वेश्चन आप लोगों से 2016 में पूछा जा चुका है। आइए इस क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। ठीक है, देखिए कह रहा डियर स्टूडेंट्स एक थैले में तीन लाल तथा पांच हरी गेंदें हैं। क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं, ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स। एक थैले में, ठीक, एक थैले में तीन लाल, तीन लाल तथा पांच हरी गेंदें हैं, पांच हरी गेंदें हैं। एक लाल गेंद निकालने की प्रायिकता, ध्यान दो, एक लाल गेंद निकालने की प्रायिकता हमें ज्ञात करना है। और ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि हम ऐसे ही लिख दे रहे हैं, ये क्वेश्चन यूपीबीटीई की तरफ से, ठीक है, यूपीबीटीई की तरफ से 2016 में पूछा जा चुका है। तो आइए समझते हैं इसको हम लोग डियर स्टूडेंट्स कैसे सॉल्व करेंगे। सारे क्वेश्चन को समझते चलिए, नोट करते चलिए। अभी छोटे छोटे क्वेश्चन डिस्कस करना स्टार्ट कर रहे हैं, हर एक लेवल के क्वेश्चंस आप लोगों के साथ डिस्कस होंगे, सारे क्वेश्चंस आपको समझाए जाएंगे। मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ध्यान से समझते चलना। अब देखो इसका सोल्यूशन आप लोग कैसे करोगे। सोल्यूशन देखो, आप कहोगे लाल गेंदों की संख्या, देखो लाल गेंदों की संख्या, ठीक, लाल गेंद कितनी है डियर स्टूडेंट्स यहां पर तीन लाल गेंद है। हरी गेंद कितनी है बोलो, हरी गेंदों की संख्या, हरी गेंद की अगर हम बात कर रहे हैं तो कितनी है, फाइव। कुल गेंदें कितनी हैं, कुल गेंदें कितनी है हमारे पास, थ्री प्लस फाइव मतलब कुल आठ गेंदें हैं। अब एक लाल गेंद निकाली जाती है तो गेंद के लाल गेंद होने की प्रायिकता, तो हमें क्या पता करना है, लाल गेंद होने की प्रायिकता, ठीक, लाल गेंद होने की प्रायिकता क्या होगी, लाल गेंद कितनी है बताइए, लाल गेंद तीन है और कुल गेंद कितनी है, आठ है, तो यही आंसर हो जाएगा। अगर यहीं से हरी गेंद की प्रायिकता पूछता तो पांच बटे आठ हो जाता। कितना आसान क्वेश्चन था और ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आपको पता है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन छोटे छोटे नंबर के भी आते हैं, बड़े नंबर के भी आते हैं। तो जो छोटे नंबर के क्वेश्चंस आते हैं डियर स्टूडेंट्स वो क्या होते हैं, आसानी होते हैं, कंसेप्चुअल होते हैं। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप, आप लोग इजीली सॉल्व कर ले जाते हैं। ठीक है, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, हर एक टाइप के क्वेश्चंस को टच करूंगा क्योंकि ये कौन सी क्लास है, मैं मैराथन क्लास है, ठीक है, मैराथन नहीं है सर, कौन सी मैराथन है? महा मैराथन क्लास है। चैप्टर को समाप्त करना है। अगला क्वेश्चन है, एक सामान्य वर्ष में तिरपन रविवार होने की प्रायिकता भी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया है। तिरपनवा रविवार होने की प्रायिकता दो बटे सात होगी, तिरपनवा सोमवार होने की प्रायिकता भी दो बटे सात होगी, मंगलवार होने की प्रायिकता दो बटे सात होगी। लीप वर्ष में अगर सामान्य वर्ष होगा तो एक बटे सात होगी। ये मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं और आप लोगों ने इसको बेहतर तरीके से समझा भी है, ठीक है। चलिए आगे के क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। ध्यान रखना, जो भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से होंगे, ठीक है। आइए समझते हैं। अब डियर स्टूडेंट्स, अगले टाइप के क्वेश्चंस को समझने के लिए थोड़ा सा हमें ताश के बारे में पता होना चाहिए, ताश के पत्तों के बारे में ध्यान देना सभी लोग। ताश जिसको हम लोग बोलते हैं प्लेइंग कार्ड्स, क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स? इसको हम लोग प्लेइंग कार्ड्स के नाम से जानते हैं। इसके बारे में थोड़ा जानना होगा। वैसे आप लोग इसको थोड़ा जानते होंगे, लेकिन मैं आपको एक बहुत ही सिंपल तरीके से इसको बताऊंगा कि ताश के पत्तों को आप कैसे याद रख सकते हैं, ठीक है। ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, ताश की जो गड्डी होती है उसमें चार तरह के पत्ते होते हैं। देखिएगा, पहला जो है उसको हम चिड़ी कह सकते हैं और हुकुम है, ठीक है। और उसके बाद जो होता है डियर स्टूडेंट्स वो होता है ईंट, और उसके बाद होता है पान। ध्यान रखिए, बहुत आसानी से याद करा दूंगा। ताश की गड्डी में कुल मिलाकर के चार प्रकार के पत्ते होते हैं। चिड़ी जो होती है, ध्यान रखना डियर स्टूडेंट, ध्यान से समझ चलना, चिड़ी जो होती है इसका रंग डियर स्टूडेंट्स काला होता है। कैसा होता है? काला होता है। और हुकुम का रंग भी देखने में कैसा लगता है हमसे उससे मतलब नहीं है। ईंट जो है वो लाल रंग का होता है और पान जो है वो भी ध्यान रखिएगा लाल रंग का होता है। तो चार प्रकार के पत्ते होते हैं ताश की गड्डी में। उसके बाद आधे पत्ते लाल रंग के होते हैं, आधे काले रंग के होते, सॉरी हाँ ठीक है। अब देखो इसमें क्या होगा, जब चिड़ी में हम आगे बढ़ते हैं इसमें एक पत्ता होगा। फिर देखिए ध्यान से, सबसे पहले आप इसमें याद रखिएगा बादशाह होगा। क्या होगा? बादशाह। और दूसरे नंबर पे आएंगे बेगम और फिर होगा गुलाम। ये तीन पत्ते होंगे। उसके बाद फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस नंबर तक पत्ते होंगे। इस एक वाले पत्ते को हम लोग इक्का या इंग्लिश में इसको एस के नाम से भी जाना जाता है। तो देखो यहाँ पर चिड़ी में काले रंग के कुल कितने पत्ते हो गए?
एक दो तीन ये और दस पत्ते ये, तो चिड़ी में कुल मिलाकर के आप देखेंगे तो तेरह पत्ते यहां पर यहां पर डियर स्टूडेंट्स हो जाएंगे। यही सेम कंडीशन इसमें भी होगी, बादशाह बेगम गुलाम, फिर एक से लेकर के दस तक। वही सेम कंडीशन इसमें भी होगी, वही सेम कंडीशन इसमें भी होगी, यही ताश के पत्तों की गिनती है। अब देखो ध्यान से, इसमें हमें ध्यान क्या क्या रखना है। सबसे पहली चीज हमें ध्यान रखना है कुल पत्ते कितने होंगे। क्या ध्यान रखना है? कुल पत्ते कितने होंगे। तो कितने पत्ते होंगे सर? बावन, अर्थात 52 कार्ड्स टोटल होंगे। ध्यान से समझते चलिए, इतना अच्छा लेक्चर आपको नहीं मिलेगा कि एक ही लेक्चर में पूरी प्रोबेबिलिटी मैं आपको पढ़ा दूंगा और 100% समझ में आएगा, लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कितना आपको समझ में आया, 100% मैं समझा पाया हूं नहीं। अगर कहीं पर भी कोई भी डाउट है यार, दिल खोल करके मर्यादा में रहते हुए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, अगले लेक्चर में उसकी सुधार मैं करूंगा, ठीक है, बिल्कुल। लेकिन आप ध्यान से समझ लीजिए, कुल पत्ते कितने होंगे डियर स्टूडेंट्स? बावन। अगर हम लाल पत्तों की बात करें तो लाल पत्ते कितने होंगे, याद रखिएगा 26। कितने? क्योंकि देखो आधे लाल है आधे काले हैं, तो तेरह पत्ते इसमें, तेरह इसमें, तेरह तेरह कितनी होंगे? छब्बीस हो जाए। अगर हम यहां बात करेंगे काले पत्ते कितने हैं, तो काले पत्ते भी कितने हैं? 26। अगर यहां पर बात करी जाएगी कि बादशाह कितने हैं, ध्यान रखना बादशाह कितने हैं, तो चार बादशाह हैं, ध्यान देना बादशाह कितने हैं? चार। बेगम की बात करेंगे, बेगम कितने हैं? चार। गुलाम की बात करेंगे कितना है? चार। सब में एक एक है ना। और उसके बाद फिर <clears throat> इक्के की बात अगर करी जाएगी तो इक्का कितना है इसमें? इक्का भी चार है। एक आता है फेस कार्ड। फेस कार्ड का मतलब होता है जिसमें चित्र बना हो, तो बादशाह बेगम गुलाम इन तीनों में चित्र बना हो तो तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह। फेस कार्ड कितने हो जाएंगे? बारह जो होंगे वो फेस कार्ड हो जाएंगे। अब इसमें कुछ चीजें और ध्यान देखो, कुल बादशाह चार होते हैं। अगर कहेगा लाल रंग का बादशाह तो लाल रंग के पत्ते ये दो हैं, इसमें एक बादशाह इसमें एक बादशाह, लाल रंग का दो बादशाह होगा। अगर कह देगा लाल रंग का बेगम तो दो होगा, काले रंग की बेगम तो दो होगी। तो ये पूरा चार्ट आपके सामने है, लाल काला क्या कैसे है सब कुछ आपको समझ में आ चुका होगा कि ताश की गड्डी में कुल कितने पत्ते होते हैं, लाल कितने होंगे, काले कितने होंगे, बादशाह कितनी होंगी, बेगम कितनी होंगी, गुलाम कितनी होंगी, इक्का कितना होगा, फेस कार्ड कितना होगा। इतनी नॉलेज आपको रखनी है। ये कार्ड्स देखने में कैसे लगते हैं हमसे उससे मतलब नहीं, हमें इसको खेलना नहीं है। कौन सा कार्ड, कई बार मैं पढ़ाता हूं जब ऑफलाइन क्लास में, तो कुछ बच्चे हमसे कहते हैं कि सर ये बताइए इक्का बड़ा होता है कि बादशाह। तो आप लोग ये कमेंट मत करिएगा, क्योंकि बादशाह बड़ा होता है कि इक्का ये मैं नहीं जानता, मैंने ताश खेला नहीं है, मैंने ताश खेला नहीं, एक आध बार ट्राई किया था तो बड़ी दिक्कत हो गई थी, तो ताश हमने खेला नहीं है, तो इसलिए हमको इससे मतलब नहीं कि बादशाह बड़ी है कि बेगम बड़ा है कि इक्का बड़ा है, हमको केवल उनकी पहचान रखने की जरूरत है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए इसको मैं इरेज करता हूं।
और इन कार्ड का यूज करते हुए कुछ क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, उस तरह के क्वेश्चंस को मैं आप लोगों को सॉल्व कराता हूं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, एकदम बेहतरीन तरीके से सारे टॉपिक को जबरदस्त तरीके से सीखते चलिए, समझते चलिए, मजा तो आ रही होगी आप लोगों को। आज आप लोगों की मैराथन क्लास है ना, तो मजा तो आप लोगों को आ रही होगी। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और सॉल्व करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो डियर स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखता हूँ। क्वेश्चन देखिए क्या है, कह रहा है एक थैले में तीन लाल गेंद, ध्यान दो क्वेश्चन लिख देता हूं। एक थैले में, एक थैले में तीन लाल गेंद, ठीक, तीन लाल गेंद, सात सफेद, सात सफेद, ठीक है, और चार काली गेंदें हैं, और चार काली गेंदें हैं, ठीक है। यदि तीन गेंदें निकाली जाएं, यदि तीन गेंदें निकाली जाएं, तीन गेंदें निकाली जाएं, ठीक है, तो उनके, तो उनके एक ही रंग के होने की प्रायिकता, एक ही रंग के होने की प्रायिकता हमें ज्ञात करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, होने की प्रायिकता। ठीक, देखो कैसे करेंगे हम लोग, प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी जा चुका है यूपीबीटीई की तरफ से यह क्वेश्चन 2001 में और उसके बाद 2018 में, मींस दो बार ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है। देखो डियर स्टूडेंट्स, जब कभी भी किसी भी कलेक्शन में से आपको एक को सिलेक्ट करना होगा, एक को, तो आप आराम से उतनी ही संख्या आएगी। लेकिन जैसे अगर 10 संख्या, 10 चीजें उसमें से 4 सेलेक्ट करें तो वहां पर संचय का प्रयोग किया जाएगा। तो मैं समझाता हूं आप लोगों को। देखिए लाल गेंद कितनी है, पहले यहां लिख लीजिए, लाल गेंद, ठीक, लाल गेंद जो है वो 3 है, और सफेद गेंद कितनी है यहां लिखता हूं मैं, सफेद गेंद की हम बात कर रहे हैं तो सफेद गेंद बच्चों यहाँ पे 7 है, और काली गेंद की हम बात कर रहे हैं तो काली गेंद यहां पर कितनी है सर, 4 है। <clears throat> अब देखो कुल गेंदें कितनी हैं, कुल गेंदें अगर हम बात करें <coughs> तो three plus seven plus four, इसका मतलब कितना है फोर्टीन। कुल गेंदें कितनी हैं <coughs> फोर्टीन है। तो कह रहे हैं कि इसमें से तीन गेंद निकाली जाती है। अब चौदह में से तीन गेंद निकालने की कुल विधियां फोर्टीन सी थ्री होंगी। कितनी होंगी? फोर्टीन, क्योंकि चौदह में से तीन गेंद निकालना, एक निकालना तो चौदह तरीका होता, लेकिन तीन निकालना तो संजय का प्रयोग किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। अब कह रहे हैं वह गेंद एक ही रंग की हो, तो वह गेंद लाल भी हो सकती है, सफेद भी हो सकती है, काली भी हो सकती है। तो पहले हम बात करते हैं लाल गेंद होने की प्रायिकता, ध्यान रखना <coughs> लाल गेंद होने की प्रायिकता, लाल गेंद होने की जो प्रायिकता है उसको हम लोग पी ई वन से दिखा देते हैं और ये हो जाएगा थ्री सी थ्री अपान में फोर्टीन सी थ्री। क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, ये आपको समझ में आ रहा होगा कि तीन गेंद में से तीन को लेना है और चौदह में से तीन को लेना है, ये हो गया पी ई वन होगा। इसी प्रकार से अगर हम बात करेंगे यहां पर सफेद की, ध्यान दो सफेद गेंद की प्रायिकता अगर इसको हम पी ई टू से दिखाएंगे तो ये देखो सफेद कितनी गेंद है, सात है, सात में से तीन सेलेक्ट करेंगे और चौदह में से तीन, ये कुल विधियां हैं, ये वो विधियां जिसमें आप लोग उस गेंद को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर हम बात करेंगे यहाँ काली गेंद की, ध्यान दो जब काली गेंद की बात करेंगे तो पी ई थ्री हो जाएगा। काली गेंद कितनी है बताइए, फोर में से कितना सेलेक्ट करना है, थ्री अपान में फोर्टीन सी थ्री। ये है डियर स्टूडेंट्स लाल रंग की गेंद होने की प्रायिकता, ये है सफेद गेंद होने की प्रायिकता, ये है हमारे काले रंग की होने की प्रायिकता। अब उसने ये नहीं कहा कि हमें लाल रंग की गेंद चाहिए या काली या सफेद, उसने कहा कि एक ही रंग की गेंद चाहिए। तो या तो तीनों गेंदें सफेद हो सकती हैं, या तो तीनों गेंदें लाल हो सकती हैं, या तो तीनों गेंदें क्या हो सकती हैं, काली। तीनों कंडीशन एक साथ नहीं हो सकती, या शब्द का प्रयोग हो रहा है, इसीलिए यहां पर याद याद रखिएगा लिखेंगे एक ही रंग के होने की प्रायिकता, एक ही रंग के होने की प्रायिकता। अगर हम एक ही रंग के होने की प्रायिकता ज्ञात करें और इसको पीई से दिखाएं तो हमारा इक्वल होगा PE one plus PE two और प्लस में हो जाएगा पीई थ्री। देख रहे हैं सभी लोग, हमने अभी समझाया था ना परस्पर अपवर्जी घटनाएं होंगी तो उनमें से कोई एक ही घटना एक बार में घटित हो पाएगी, इसलिए उन सबको जोड़ा जाएगा। तो हम जब इसको प्रायिकता निकालेंगे पीई इक्वल टू तो आ जाएगा थ्री सी थ्री अपान में फोर्टीन सी थ्री प्लस में हो जाएगा सेवन सी थ्री अपान में फोर्टीन सी थ्री और प्लस में हो जाएगा dear student four C three अपान में फोर्टीन सी थ्री। इसको सबको सॉल्व करना होगा तब इसको ऐड करना होगा। एनसीआर की वैल्यू कैसे फाइंड की जाती है ये हमने आपको बाइनोमियल थ्योरम में पढ़ाया है।
अगर आप लोगों को कंफर्म नहीं होगा तो प्लेलिस्ट जाके चेक कर लीजिएगा, बहुत सारे लेक्चर प्रीवियस ईयर के भी पढ़े हैं, इधर के भी। एनसीआर की वैल्यू निकालना आप लोग सीख जाएंगे, हम मुझे पता है, और जो प्रीवियस लेक्चर वो लोग देख रहे हैं उनको पता भी होगा, ठीक है। एनसीआर की वैल्यू निकालना नहीं अभी तो, हाँ बाइनोमियल थ्योरम में आपको फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ाया गया था तो याद होगी, नहीं याद होगी देख लीजिएगा, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो एक ही रंग के गेंद के होने की प्रायिकता आपको फटाफट से वहां से फाइंड हो जाएगी। आई होप डियर स्टूडेंट्स आप सभी लोगों को यह समझ में आ रहा होगा। चलिए इसको नोट करते चलिए, बढ़िया से समझते चलिए। अब हम लोग चलते हैं डियर स्टूडेंट्स अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैं वही वही क्वेश्चन यहां से सिलेक्ट किया हूं डियर स्टूडेंट, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आइए समझते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन्हीं पर हम यहाँ पे टच करते हुए चल रहे हैं। ताश वाले भी एक आध क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराऊंगा, अनुकूल संयोगानुपात प्रतिकूल संयोगानुपात वाले भी कुछ क्वेश्चंस मैं कराऊंगा। आइए पहले एक ताश वाला क्वेश्चन कर लेते हैं, एक ताश वाला क्वेश्चन कर लेते हैं, नहीं तो आप सोचेंगे सर ताश के बारे में बताए और उसका क्वेश्चन नहीं कराए। तो आइए देखते हैं, एक ताश वाला क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, कह रहा है कि यदि बावन ताश की गड्डी से, यदि ध्यान देना, यदि बावन <clears throat> ताश बावन ताश की गड्डी से एक ताश खींचा जाए, एक ताश एक ताश खींचा जाए तो इसके इक्का या हुक्म होने की प्रायिकता, तो खींचा जाए तो इसके इक्का या हुक्म होने की प्रायिकता, मतलब या तो ये इक्का हो या तो ये क्या हो, हुक्म हो, हुक्म का इक्का हो या क्या हो, हुक्म का पत्ता हो। तो आप सभी लोग क्या करेंगे बताइए। देखिए हम पहले इक्का होने की प्रायिकता पता कर लेते हैं, तो इक्का होने की प्रायिकता कितनी होगी, चार बटे बावन, और हुक्म होने की प्रायिकता कितनी होगी बताइए। हुक्म होने की प्रायिकता अगर हम लोग करेंगे, देखो जब हुक्म का पत्ता हो तो उसमें इक्का ना हो, तो हुक्म के कुल तेरह पत्ते, उसमें इक्का वाला हटा दो तो बारह बचेंगे, तो बारह बटे कितना आ जाएगा, बावन। ये किस चीज की प्रायिकता है, निकाले गए पत्ते के क्या होने के, इक्का होने, क्योंकि चार इक्के होते हैं तो चार प्रकार ये कुल प्रकार ये, तो चार बटे बावन हो गया। अब हम बात करेंगे इसमें से कि पत्ता क्या हो, हुकुम का हो या शब्द लगा मतलब इक्का ना हो, तो हुकुम में कुल तेरह पत्ते, उसमें एक इक्का तो उसको छोड़ दो, तो बारह बटे बावन किसकी प्रायिकता हो गई, हुकुम के होने की प्रायिकता। तो इक्का या हुकुम अगर हम बात करेंगे तो चार बटे बावन होगा, धन बारह बटे बावन होगा, तो सोलह बटे कितना आ जाएगा, बावन। किससे कैंसिल हो जाएगा ये, दो अठे सोलह और छब्बीस हो जाएगा।
तो यहाँ पे दो चौक आठ, दो तेरह में, मतलब चार बटे तेरह जो है आपका डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आंसर आना चाहिए। मैं एक बार इसको चेक भी कर लेता हूँ कि यहाँ पर आंसर कितना दे रहा है। ठीक है, चार बटे तेरह ही डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आ रहा है और आई होप आप सभी लोगों को समझ में भी आ चुका होगा। ठीक है, चलिए क्लियर करते हैं। आप चाहते तो इसको तेरह इसको तीन कर लेते, मतलब या शब्द लगने का मतलब दोनों में कुछ कॉमन नहीं होना चाहिए। अगर इसको चार इसको तेरह करते तो वो एक चीज कॉमन हो जाती। अगर बादशाह में उसको काउंट कर लिए, मतलब इक्का में काउंट कर लिए तो हुकुम में नहीं काउंट करोगे, हुकुम में काउंट कर लिए तो इक्का में काउंट नहीं करोगे। दोनों में से किसी एक की प्रायिकता निकाल ली, मतलब कोई एक घटना होगी तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसको ऐड कर लेते हैं। ऐसा प्रावधान है जो आपको बताया गया है, इसको आप लोग समझ चुके होंगे। ठीक है, चलिए फटाफट से इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन था हमारे ताश की गड्डी के आधार पर, जो आप सभी लोगों को समझ में आया होगा। बाकी देखिए कुछ और क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कराता हूं। एक बेहतरीन क्वेश्चन है जो 2003 में डियर स्टूडेंट्स आप लोगों से पूछा जा चुका है। देखिए क्या है, कह रहे हैं एक घुड़दौड़, एक घुड़दौड़, घुड़दौड़ माने घोड़ों की दौड़, ध्यान देना बस धीरे धीरे चैप्टर खत्म हो रहा है। में, में भाग लेने वाले, भाग लेने वाले घोड़ों के अनुकूल भाग लेने वाले घोड़ों के, घोड़ों के अनुकूल संयोगानुपात, अनुकूल संयोगा, संयोगानुपात देखो क्या है, एक अनुपाते दो, एक अनुपाते तीन तथा एक अनुपाते चार है, एक अनुपाते चार है। ठीक, कह रहे हैं कि इन घोड़ों में, इन घोड़ों में किसी एक घोड़े के, किसी एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। देखिए ध्यान से, कोई एक घोड़ा जीतेगा, ध्यान दीजिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए सोल्यूशन समझिएगा। कह रहे किसी एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता, इसका मतलब क्या है सर, तीनों घोड़े नहीं जीत रहे हैं, कोई एक घोड़ा जीत रहा है, या तो घोड़ा पहला या तो दूसरा या तो तीसरा जीतेगा। तो हमें क्या करना है, पहले घोड़े के जीतने की प्रायिकता ज्ञात करनी है, फिर दूसरे घोड़े की जीतने की प्रायिकता ज्ञात करनी है, फिर तीसरे घोड़े के जीतने की प्रायिकता ज्ञात करनी है, फिर तीनों में से किसी एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता को ज्ञात करने के लिए हम तीनों की प्रायिकताओं का योगफल ज्ञात कर लेंगे, तीनों को जोड़ लेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा किसी एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता। आइए देखते समझते हैं। यहां लिखेंगे पहले घोड़े के जीतने की प्रायिकता, ध्यान देना, पहले घोड़े के जीतने की प्रायिकता हम ज्ञात करें और इसको प्रायिकता को हम लोग P1 से दिखा दें तो क्या आएगा, one upon one plus two, this means P one equal to one by three. आपको सिखाया गया अभी ना, अनुकूल संयोगानुपात दिखा होगा तो ये वो तरीका जिससे घटना हो सकती है और ये नहीं हो सकती, तो जितना हो सकती है बटे कुल, यही तरीका हो जाएगा। इसी प्रकार ध्यान देना, इसी प्रकार दूसरे घोड़े के जीतने की प्रायिकता को P2 से दिखाएं तो ये कितना आएगा, वन अपान फोर आएगा। और तीसरे घोड़े की अगर हम बात करेंगे तो वो हमारा वन अपान फाइव आएगा। समझ में आई बातें? ये हो गई उस रेस में पहले घोड़े के जीतने की प्रायिकता, ये हो गई उस रेस में दूसरे घोड़े के जीतने की प्रायिकता, ये हो गई उस रेस में तीसरे घोड़े के जीतने की प्रायिकता। अब देखो ध्यान से, इसमें से क्या कहा है, तीनों में से कोई एक घोड़ा जीत जाएगा इसकी प्रायिकता। यहां लिखेंगे तीनों में से किसी एक किसी एक घोड़े के घोड़े के जीतने की प्रायिकता, ध्यान दो, किसी एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता अगर हम निकालते हैं तो क्या होगा, P1 plus P2 और प्लस P3 हो जाएगा। फाइनली इसको आप सॉल्व कर लेंगे, one upon three plus one upon four plus one upon five. LCM लीजिएगा, यहाँ पे पाँच चौक बीस तीन साठ लिख दीजिए, चलिए सात ही लीजिए, साठ ठीक रहेगा। तो तीन, ठीक है, बीस तीन साठ, यहाँ बीस हो गया और पंद्रह चौका साठ पंद्रह हो गया, पाँच यहाँ पे बारह पंचे साठ, यहाँ बारह हो गया। सॉल्व कर लीजिएगा, यहाँ पे पैंतीस होगा, यहाँ फोर्टी सेवन हो जाएगा बाई सिक्सटी हो जाएगा ना, फोर्टी सेवन बाई सिक्सटी जो है डियर स्टूडेंट्स आपका यहाँ पर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था, मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, जो अभी हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किया। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, इसको आप सभी लोग फटाफट से डियर स्टूडेंट्स नोट कर लीजिए, ठीक है, है ना। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था जो अभी हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किया। तो ऐसे ही अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, सारे क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पर नहीं सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आप सभी लोगों के पास जो टेक्स्ट बुक होगी या जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर रखे होंगे या जो प्रीवियस ईयर मॉडल पेपर अगर आप लोग परचेस किए होंगे डियर स्टूडेंट्स में बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को देखने के लिए मिले होंगे। उन बहुत सारे क्वेश्चंस को आप लोग सॉल्व करके आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब आज के इस लेक्चर को और ज़्यादा लेंदी नहीं करेंगे। हमारे महा मैराथन क्लास का यही उद्देश्य था कि हम इस चैप्टर को कंप्लीट तरीके से आपको समझा सकें। हमने सारे टॉपिक को, हर एक टॉपिक को हमने टच किया है। आप बुक उठा करके देखेंगे तो Probability के जितने भी छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट हैं सबके बारे में हमने टच किया और जिस जिस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं और वो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा करके मैंने आपको सॉल्व करा दिया है। अब इस लेक्चर को देखने के बाद एक बार थोड़ी सी आप लोग इस तरह के एक दो क्वेश्चन और सॉल्व करके प्रैक्टिस अगर कर लेते हैं तो Probability से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो फुल गारंटी है कि आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर को समाप्त करने चल रहा हूं, लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने लेक्चर को लाइक नहीं किया था तो लाइक कर दीजिए। अगर डियर स्टूडेंट्स आपको लेक्चर पसंद आया तो अभी तक प्यारा सा कमेंट नहीं किए हो तो यार कर दो, और लेक्चर नहीं शेयर किए हो ना तो बहुत गलत आप लोग कर रहे हो। बहुत ही ज़्यादा मेहनत से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को जरूर से जरूर शेयर कर दीजिए, जिससे हमारा और आपका उत्साह लगातार बना रहे और हम इसी स्पीड से महा मैराथन क्लास चला करके जल्द से जल्द अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सकें और अच्छे से अच्छा मार्क्स ऑब्टेन कर सकें। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।